वेल सो दोस्तों चलिए अब हम हमारा Questionnaire Discussion स्टार्ट करेंगे रिगार्डिंग टू जीएसटी। जो मेरे साथ डेली बेसिस पे क्लास देख रहे हैं तो मैं उनको ये बता दूं, सबसे पहले तो मुझे बताओ मेरी आवाज़ वगैरह क्लियर आ रही है ना? हाँ, जो मेरे साथ डेली बेसिस पे, अ, लेक्चर देख रहे हैं तो, अ, Questionnaire का बुक अभी तक मैंने डिस्पैच नहीं किया होगा, तो आपको आपके लॉगिन में उसकी पीडीएफ मिल जाएगी। लेकिन जो ये लेक्चर ओडीपीडी में एक महीने बाद देखेंगे अपने हिसाब से, तो उनको तो सारे बुक एक साथ मिल गई होगी। तो Questionnaire बुक 1 जो है जीएसटी का हम यहाँ डिस्कशन स्टार्ट करेंगे। चलिए, are you ready, yes और नो? तो दोस्तों हम अभी जो है ओके अराउंड, uh, 10 क्वेश्चंस जो है हम यहाँ पे आज जितना भी डिस्कशन हमारा हुआ उसके बेस पे 10 क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। आपके सामने, uh, बुक रखिएगा। uh, ये Questionnaire Discussion करते वक्त और आप भी जब फर्स्ट टाइम पढ़े हो, पढ़ते हो तब एक प्रिंसिपल याद रखिएगा तो आपको पढ़ने में थोड़ी आसानी होगी। कौन सा प्रिंसिपल आपको याद रखना है? पहला प्रिंसिपल आपको ये याद रखना है कि सडनली रिकॉल करने की कोशिश मत करना कि भाई आपको सब कुछ याद आ जाए, ऐसा रिकॉल करने की कोशिश मत करना, ठीक है। रेगुलर बुक ओपन करना, कॉन्सेप्ट को देखना, क्वेश्चन देखना, कॉन्सेप्ट को देखना, फिर मैपिंग करना, फिर Questionnaire में जैसे रेगुलर बुक तो ठीक है मैंने उसको बहुत अच्छे से अरेंज करके दिया है, लेकिन रियली आप सीखोगे <clears throat> एग्जाम में कैसे लिखना चाहिए ये Questionnaire से, इसलिए Questionnaire आपका पढ़ना जरूरी है। दूसरा, Questionnaire के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। <coughs> कोशिश करूंगा <coughs> या मैक्सिमम क्वेश्चन लो, लेकिन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो क्वेश्चंस हम यहाँ डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। फिर अब हमारा डिस्कशन हम स्टार्ट करेंगे। डन, यस और नो? बोलिए यस सर। <clears throat> अगर हम देखें तो पहला chapter charge of tax and concept of supply. आपके रेगुलर बुक में दो पहले दो जो चैप्टर है उसको मैंने कंबाइन कर लिया है, इसलिए ऐसा हो सकता है कि ये चैप्टर नंबर और आपके रेगुलर बुक के चैप्टर नंबर मैच ना हो, ठीक है, क्योंकि ये मैंने कभी-कभी मर्ज करके भी बनाया है। <clears throat> तो कॉन्सेप्ट ऑफ supply भी मैंने इसमें ले लिया है। चलिए, अगर आप देखते हैं तो अराउंड 28 क्वेश्चंस हमें देखने हैं, जिसमें हमारे स्टडी मैट में सा-, जो क्वेश्चंस दिए सारे क्वेश्चंस मैंने ले लिए, एग्जामिनेशन जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो भी ले लिए, आरटीपी मॉक टेस्ट पेपर के पिछले 4-5 साल में जितने भी अच्छे क्वेश्चंस है वो ले लिए, और अदर क्वेश्चंस जो मैंने बनाए हुए जो मुझे लगता है जिसके ऊपर सवाल आपको पूछा जा सकता है वो मैंने यहाँ लिए। दोस्तों मैं आपको कहूँ तो मेरा Questionnaire इनफ है, मोर देन इनफ है। यानी आप अगर रेगुलर बुक पहली बार रेगुलर बुक और Questionnaire पढ़ते हो तो इनफ, उसके बाद में मेरी चार्ट बुक और Questionnaire पढ़ते हो तो भी इनफ है, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की वैसे कोई भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, आपके आने वाले अटेम्प्ट की करंट आरटीपी जरूर पढ़िएगा, क्योंकि आपके अटेम्प्ट की आरटीपी ऑब्वियसली इसमें कवर्ड नहीं रहेगी आने वाले अटेम्प्ट की आरटीपी, तो जब भी आरटीपी आएगी तब आपने इसको देखना है। चलो हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं।
एक क्वेश्चन जो फाइनल के मॉक टेस्ट पेपर में अप्रैल 23 में आया था। Okay, elaborate the difference between zero rated supply and exempted supply. ठीक है, मैंने जीरो रेट supply आपको बहुत ही सिंपल वे में पढ़ाया था। अगर आप पहले तो एक काम करो, रेगुलर बुक ओपन करो। रेगुलर बुक में जहां तक है आप जाइए यहाँ, यस रेगुलर बुक में जाइए और रेगुलर बुक में आप जो है, हाँ, इसके पहले मैं थोड़ा बता देता हूँ क्वेश्चन आपको कैसे पढ़ना है। आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो क्वेश्चन कैसे पढ़ना है ये बहुत जरूरी है, नहीं तो यही नहीं आएगा आपको। पहले दो डिजिट, ये एचएसएन सिस्टम मैं यूज करता हूँ, पहले दो डिजिट जो है वो चैप्टर नंबर, हम पहले चैप्टर पढ़ रहे हैं। दूसरे दो डिजिट जो होते हैं वो कॉन्सेप्ट नंबर, डेफिनेशंस पे क्वेश्चंस हैं। तीसरे दो डिजिट्स जो होते हैं वो क्वेश्चन नंबर, यानी मेनली क्वेश्चन नंबर ये होता है। लेकिन अगर आप मेरे टीम को, रिसर्च टीम को अगर आप ये कोड भेज देते हो तो उनको समझ जाता है आपके कौन से क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम है। ओके, और <clears throat> ना यहाँ पे कंसेप्चुअल और प्रैक्टिस क्वेश्चन, सीसीपी का मतलब है कंसेप्चुअल, ओके क्लैरिटी और प्रैक्टिस क्वेश्चन के बेस पर हमने लिया है। ये दो लास्ट के दो डिजिट्स किस लिए? तो लास्ट के दो डिजिट इसलिए है कि अगर मुझे उस क्वेश्चन से रिलेटेड फ्यूचर में कभी ऐड करना रहे तो फिर वहां पे नंबर आते हैं, मतलब जीरो वन के टाइप का एक क्वेश्चन ऐड करना है तो फिर उसके नीचे वो लास्ट के दो डिजिट्स यूज किए जाते हैं। ओके, पर अभी तो आपका क्वेश्चन नंबर जीरो वन ही रहेगा। चलिए अब मैं आपको ये बता दूं कि ये जो क्वेश्चन है आपका चैप्टर वन जो था introduction and levy of GST, उसमें आखिरी वाला पेज अगर आपको याद होगा जीरो रेटेड supply, वो ओपन करो। चलो ओपन करो दो मिनट के लिए। अगर आप वो ओपन करते हो तो वो सिचुएशन में <clears throat> zero rated supply section 16 of IGST act में मैंने डिफाइन किया था। सेक्शन 16 ऑफ आईजीएसटी एक्ट में, वैसे तो जब आईजीएसटी एक्ट हम पढ़ेंगे तो बहुत डिटेल में उसको पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे जीरो रेटेड supply मतलब अगर आप एक्सपोर्ट करते हो या आप एसईजेड को supply करते हो तो वो supply को गवर्नमेंट ने इंसेंटिव दिया है। ओके, और एग्जाम्प्टेड supply, तो अगर आपको इसको और अच्छे से समझना है तो आप चार्ट पे जाइए। मैंने चैप्टर टू में ओके जब डेफिनेशन पार्ट पढ़ाया था तो उसमें taxable supply, non taxable supply, exempt और नील रेटेड supply का चार्ट ओपन करो। चलो ओके चार्ट ओपन करो, आप ओपन कर लिया चार्ट। चार्ट जब आप ओपन करोगे तो उसमें देखो मैंने बेसिक डिफरेंस बताया था exempted supply and zero rated supply का। लेकिन अब देखो Questionnaire पढ़ने का फायदा क्या है, वहां तो आप बेसिकली कॉन्सेप्ट को समझ गए, लेकिन जब तक Questionnaire जैसे एग्जाम में क्या एक्सपेक्ट करते हैं, कितने पॉइंट पे एक्सपेक्ट करते हैं, जैसे ये मॉक टेस्ट पेपर में एक्सपेक्ट किया है तो कितने पॉइंट पे एक्सपेक्ट किया जाता है, इसलिए आपको ये क्वेश्चंस देखने बहुत बहुत जरूरी है। ओके, कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आ गई। चलिए, तो मैंने तब भी पढ़ाया था और अभी भी आपको समझा देता हूं, तो दोनों बातें हमारी अच्छे से कवर हो जाएगी। Exempt supply means supply of any goods और service both which are attract nil rate of tax और which is only exempt या नॉन टैक्सेबल supply, ये डेफिनेशन है। ओके, नील रेट, एग्जाम्प्ट और non taxable supply. Zero rated supply मतलब एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स और सर्विसेज या SUPPLY ऑफ गुड्स और सर्विसेज टू एसईजेड, ये तो बेसिक डिफरेंस है। फिर आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि ये तो सर ने बता दिया, अब हम क्या लिखें। अब देखो कुछ स्टूडेंट्स यहाँ बड़े जनरल आंसर लिखेंगे, ओके, और आपके कोई डाउट्स क्वेश्चंस हो गए तो मैं बीच में एंटरटेन नहीं करने वाला हूँ जब तक मैं आपको ये ना कहूँ ओके कि भाई आप डाउट और क्वेश्चन जो है आप यूज कर सकते हो, ठीक है। तो अब ऐसे सिचुएशन में यहाँ पे, अ, यस जीरो रेटेड SUPPLY, हाँ, no tax is payable on outward exempted SUPPLY, however the input supplies used for making exempt supplies are taxed. Okay, uh, outward exempt SUPPLY, हाँ, अब ये पॉइंट वो क्या एक्सपेक्ट करते हैं मॉक टेस्ट पेपर में कि आपके आउटवर्ड एग्जाम SUPPLY पे कोई टैक्स नहीं आएगा, लेकिन आपने एग्जाम SUPPLY बनाने के लिए अगर कुछ इनपुट खरीदे या इनपुट सर्विस खरीदे तो उसके ऊपर टैक्स आता है और उसका क्रेडिट भी नहीं मिलता है। ओके, दूसरा एक डिफरेंस जो बहुत अच्छा है जो आगे मैं कवर करूंगा, no tax payable on outward SUPPLY but ITC is available. अब दोनों में ये आईटीसी वाला डिफरेंस समझ लो। अगर आपका आउटवर्ड SUPPLY एग्जाम्प्ट है तो आपको आईटीसी के क्रेडिट नहीं मिलते हैं, सिंपल वे में समझाऊं तो। लेकिन जीरो रेट SUPPLY है तो आपके आउटपुट पे आपको टैक्स देना नहीं पड़ता है, और उसके लिए यानी एक्सपोर्ट के लिए अगर आपने कोई इनपुट खरीदा या इनपुट सर्विस खरीदा तो उसके क्रेडिट भी मिलते हैं और आगे तो पड़ा होगा उसके रिफंड भी मिलते हैं। तो आपको, आपसे इंस्टीट्यूट ये पॉइंट भी एक्सपेक्ट करती है, सिर्फ डेफिनेशन नहीं है, मॉक टेस्ट पेपर में ये भी पॉइंट आपसे एक्सपेक्ट करती है। Next, credit of input tax need to be reverse if taken, no ITC is allowed on exempted supplies. अगर आपने आईटीसी ले लिया होगा तो आपको उसका क्रेडिट रिवर्स करना पड़ेगा, लेकिन credit of input tax may be availed for making zero rated supplies even if such supplies is exempt SUPPLY, ITC is allowed on zero rated SUPPLY. आपको क्रेडिट भी मिलता है और आगे तो मैं पढ़ाऊंगा जीरो रेट SUPPLY के लिए जो आईटीसी होते हैं ओके उसके रिफंड भी आपको मिलते हैं, रिफंड भी आपको मिलते हैं। चलिए now next, value of exempt supplies for apportionment of ITC shall include SUPPLY on which recipient is liable to pay tax under reverse charge basis, transaction in security, sale of land. Okay, ये detailed discussion in ITC, detailed discussion in ITC chapter, in ITC chapter, ये मैं आईटीसी चैप्टर में आपको पढ़ाऊंगा। ओके, ये, ये डिफरेंस मैं आईटीसी चैप्टर में पढ़ाऊंगा। Where zero rated SUPPLY shall be added along with taxable supplies for apportionment of ITC. ये अभी नहीं समझेगा, जब आईटीसी चैप्टर पढ़ाऊंगा तो उसमें मैं आपको लूंगा। उसके बाद में person engage exclusively in the business of supplying goods और service और both that are not liable to tax और wholly exempt under GST shall not liable for registration, but person exclusive exempt making zero rated SUPPLY need to register, uh, okay as refund of unutilized ITC और आईजीएसटी। अब ये वाला पॉइंट समझ लो, सेक्शन 23 रजिस्ट्रेशन चैप्टर में आता है और आपको ये लिखना होगा, तो ये सेक्शन 23 है। सेक्शन 23 ये कहता है कि अगर आप एक्सक्लूसिवली, सुनना, अगर आप एक्सक्लूसिवली एग्जाम SUPPLY में एंगेज होते हो तो आपको रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है। ओके, वो सेक्शन 23 में हम देखेंगे। लेकिन ओके, मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप जीरो रेट SUPPLY करते हो, सिर्फ आप एक्सपोर्ट करते हो, तो एक्सपोर्ट इंटरस्टेट माना जाता है आईजीएसटी एक्ट के अंदर। और अगर आप इंटरस्टेट SUPPLY करते हो तो सेक्शन 24 में कंपलसरी रजिस्ट्रेशन है, और यहाँ रजिस्ट्रेशन लेना इसलिए पड़ता है क्योंकि आपको रिफंड भी क्लेम करना है। ओके, तो 5 पॉइंट्स इंस्टीट्यूट ने एक्सपेक्ट किए। अब ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में आया और आपने अगर सिर्फ 2 पॉइंट्स लिखे तो आपको मार्क्स इतने अच्छे नहीं मिलेंगे। सर पर आपने तो ओके 2 ही पॉइंट्स लिखा है, वो तो चैप्टर 1 में लिखा है, आगे तो क्वेश्चन और डिफरेंस आएंगे। ओके, इसलिए क्वेश्चन आपको पढ़ना बहुत जरूरी है। दूसरी बात, तो आपके पा-, 5 पॉइंट किसके ऊपर आएंगे? पहले पहला पॉइंट दोनों का डिफरेंस, बेसिक डिफरेंस मीनिंग पे। अब समझाओ अपने आप को, अपने आप को समझाओ, दोनों मीनिंग का डिफरेंस लिखेंगे, दूसरा हम ओके आउट वो आईटीसी का डिफरेंस लिखेंगे, तीसरा भी आईटीसी से रिलेटेड डिफरेंस है, चौथा जो है वो भी आईटीसी से रिलेटेड डिफरेंस है, तीनों भी आईटीसी से रिलेटेड डिफरेंस है। फोर्थ नंबर का पॉइंट मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगा। ओके, पॉइंट, अ, फोर्थ नंबर का पॉइंट आपको बाद में पड़ा होगा। और लास्ट जो है ओके यहाँ पे फिफ्थ नंबर का रजिस्ट्रेशन का है। अगर पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 3 या पॉइंट नंबर 4 में अभी भी कंफ्यूजन होगा तो don't worry, हम देखेंगे आईटीसी चैप्टर में बहुत डेप्थ में और बहुत अच्छे से आपको पढ़ा दूंगा, तब आप कहोगे सर सही बोला आपने, ओके जो बोला बहुत ईजी बोला, सही बोला। चलो ये एक, अ, डिफरेंस था between zero exempted SUPPLY and zero rated SUPPLY। तो ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, आपको एक इंसाइट मिला, ठीक है। बाकी पॉइंट नंबर 2, 3, 4 में कोई क्वेश्चन होगा तो आईटीसी चैप्टर में क्लियर हो जाएगा। डन। चलिए आप क्वेश्चन नंबर 3 पे आ जाओ। हम्म। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 3 केस पढ़ते हैं, रेगुलर बुक ओपन रखना, फिर कौन किससे रिलेटेड है ये देखते हैं। <clears throat> Mrs Pragati received a legal service for a personal problem and paid rupees 1000, यहाँ paid rupees 1000 pound as the legal fees to Miss Unnati of UK London. इससे क्या समझे? प्रगति यहाँ पे उसने पर्सनल पर्पस के लिए सर्विस लिया जिसका कंसिडरेशन दिया 1000, और उसने बाहर से ये सर्विस इंपोर्ट की, लीगल सर्विस लंदन से इंपोर्ट की। Explain whether above activity of import of service would amount to SUPPLY। ख्याल रहे, उन्होंने ये नहीं पूछा कि टैक्स आएगा या नहीं आएगा, उन्होंने सिर्फ इतना पूछा कि क्या ये एक्टिविटी SUPPLY बोली जाएगी, SUPPLY बोली जाएगी सेक्शन 7 के हिसाब से। In above case both of them are real sister. सोचो कि दोनों रियल सिस्टर है, अगर वो केस बदल रहे हैं, no consideration is paid, then will be, then will it change your answer, ये भी बताओ। Further, in above case, if both of them are real sister and Mrs. Pragati receive a legal service for her business and she doesn't pay any consideration, then what will be your answer? It has been mostly logical assume that Miss Unnati and is wholly or mainly dependent on Miss Pragati. जब भी अगर आपको जरूरत पड़े तो आप ये अज्यूम कर सकते हो कि दोनों डिपेंडेंट है। <clears throat> चलिए अब आप एक काम कीजिएगा, हमने यहाँ पे सेक्शन सेवन वन सी शेड्यूल 1, जाओ उस पेज पे, वहाँ पे पैरा 4 में आओ, सेक्शन सेवन वन सी शेड्यूल 1, वहाँ पे पैरा 4 में आओ। ओके, आगे सभी लोग चलो। अब वहाँ पे अगर आते हो तो हमने इंपोर्टेशन ऑफ सर्विस का एक चार्ट बनाया था और मैंने आपको कंपैरिजन में भी बताया था कि अगर आप सर्विस इंपोर्ट करते हो, किसी से भी करो, रिलेटेड से करो, अनरिलेटेड से करो, अगर फॉर कंसिडरेशन इंपोर्ट करते हो फिर बिजनेस के लिए करो या ना करो तो वो SUPPLY बोला जाएगा अगर कंसिडरेशन होगा तो, और वो सेवन वन बी का SUPPLY बोला जाएगा अगर कंसिडरेशन है। फिर हमने क्या देखा था, चलो चलो मैपिंग करो, मैपिंग करो, आपको कॉन्फिडेंस आएगा। फिर हमने क्या देखा था, लेकिन अगर आपकी सर्विस फ्री इंपोर्ट सर्विस होगी तो वे-, हमने क्या लिखा था, वैसे तो जीएसटी नहीं आता है, फ्री इंपोर्ट सर्विस पे जीएसटी नहीं आता है, दिखा आपको, हमने लिखा था अगर आपने मेरा क्लास किया होगा। लेकिन अगर यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा, free import service related person से लिया होगा या ओन एस्टेब्लिशमेंट से लिया होगा, रिलेटेड पर्सन या ओन एस्टेब्लिशमेंट से लिया होगा और वो बिजनेस पर्पस के लिए लिया होगा तो फिर जीएसटी आएगा। ओके, तो ये पूरा कॉन्सेप्ट कलेक्ट हो गया। अब आपको लिखना कैसे है भाई साहब, अगर आप इस तरह से लिखो तो ये सबसे बेस्ट प्रेजेंटेशन है। लीगल प्रोविजन क्या है और उसके बाद में डिस्कशन और कंक्लूजन क्या है आपका, यानी हर ऊपर की केस में आपका कंक्लूजन क्या आएगा। अब आपका सवाल होगा कि सर लीगल प्रोविजन में हमने लिखना कैसे चाहिए। सुनिएगा, लीगल प्रोविजन में हमने लिखना कैसे चाहिए। अगर आपको सेक्शन याद आ गए, मेरे साथ अगर हर कॉन्सेप्ट के चार्ट बनाओगे तो सेक्शन क्या क्लॉजेस और सब क्लॉजेस भी याद आते हैं आपको अगर आप चार्ट बनाते हो तो। तो आपको अगर सेवन वन बी याद आ रहा है तो जरूर कोट करो, ओके, अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। सर नहीं याद आ रहा है तो आप लिख सकते हो, डायरेक्ट लिख सकते हो SUPPLY इंक्लूड्स, यहाँ से शुरुआत कर सकते हो, SUPPLY includes import of service for consideration whether और not in the course और फर्दरेंस ऑफ बिजनेस। उसके बाद में पैरा 4 ऑफ शेड्यूल 1 याद आता है तो अच्छी बात है, या फिर आप ऐसा लिख सकते हो, okay, import service without consideration, फिर विदाउट कंसिडरेशन पे आपको अंडरलाइन करना पड़ेगा, import of service without consideration from related person और own establishment, okay, in the course of business. Student कहाँ गलती कर देते हैं, in the course of business लिखना भूल जाते हैं। ओके, सिर्फ इतना लिख लेते हैं कि रिलेटेड से लाया या फिर ओन एस्टेब्लिशमेंट से लाया तो वो डीम SUPPLY माना जाएगा। नहीं भाई, ओके, वो बिजनेस के लिए होगा तो ही डीम SUPPLY माना जाएगा। अगर आपने ये लीगल प्रोविजन लिख ली तो जो पेपर चेक करने वाला है उसको बहुत मजा आ जाएगा कि चलो आपने उसमें क्लॉजेस भी कोट कर दिए बाय चांस, तो मजा आ जाएगा। ओके, उसके बाद में नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट बेटा अब वो क्या कहता है, वो ये कहता है कि भाई उसने पर्सनल प्रॉब्लम के लिए लिया पर कंसिडरेशन दिया। ओके, पर्सनल प्रॉब्लम के लिए लिया पर कंसिडरेशन दिया भाई, ओके, कंसिडरेशन दिया है तो ये सेवन वन बी में आ जाता है। फिर कोई भी पर्पस के लिए ले, बिजनेस और नॉन बिजनेस कोई भी पर्पस के लिए ले, ये SUPPLY बोला जाएगा। Is it clear? तो ऐसे सिचुएशन में फर्स्ट केस में okay, for consideration that it would amount to SUPPLY, वो SUPPLY बोला जाएगा even though it is not in the course of business. Okay, अब आपका एक सवाल होगा कि सर आपने पढ़ाते वक्त ये भी पढ़ाया था कि अगर इंडिविजुअल ने अदर देन बिजनेस के लिए लेता है फॉर कंसिडरेशन तो उसको एग्जम्पशन है। हाँ एग्जम्पशन है, और वो एंट्री नंबर 10 ऑफ आईजीएसटी नोटिफिकेशन में एग्जम्पशन है, लेकिन उन्होंने ये पूछा ही नहीं कि टैक्स देना है नहीं देना है, उन्होंने ये पूछा SUPPLY है या नहीं है। तो मैंने तो आंसर दे दिया कि इट्स अ SUPPLY, मैंने तो आंसर दे दिया कि इट्स अ SUPPLY। अरे भाई अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा जितने भी स्टूडेंट कनेक्टेड है। तो मैंने तो आंसर दे दिया कि वो SUPPLY है, SUPPLY है। ओके, तुमने ये थोड़ी पूछा कि यहाँ पे जीएसटी लगाया नहीं लगा। चलिए फिर दूसरा सवाल क्या पूछा इन्होंने, दूसरा सवाल यहाँ पे ये पूछा, ध्यान से देखिएगा कि अगर अबो केस को थोड़ा बदलो, ओके, और they are real sister and no consideration is paid. अब रियल सिस्टर है, रियल सिस्टर रिलेटेड में आते हैं क्या? जाओ रिलेटेड की डेफिनेशन देखो। सर रिलेटेड की डेफिनेशन कहां पढ़ाई थी आपने? पढ़ाई थी भाई। ओके, अगर आप शेड्यूल 1 के पैरा 2 में आते हो, शेड्यूल 1 के पैरा 2 में आते हो तो देखो वहां ढूंढेंगे। ओके, कलर कलर में मेरे नोट्स में रिलेटेड की डेफिनेशन मिल-, मिलेगी, मिली या नहीं मिली बताइएगा। ओके, उसमें फैमिली की डेफिनेशन है, जाओ वो पढ़ो, पढ़ो फैमिली की डेफिनेशन। याद करने की कोशिश किया ना तो खींच के दूंगा, याद करने की कोशिश नहीं करने का, कॉन्सेप्ट को कनेक्ट करने का। एक बार मेमोरी ने सीख लिया ना कनेक्शन लगाना, तो मैं लिख कर देता हूं कि ये प्रैक्टिस जितना फॉलो करोगे मेमोरी टाइम पे उतना आपको याद देगी और आपका पेपर आईडीटी का सबसे बेस्ट जाएगा और इस बार 80 पार उसके नीचे नहीं मिलेगा आपको। ओके, सिर्फ कनेक्शन लगाना सीख जाओ। तो ऐसे सिचुएशन में रिलेटेड की डेफिनेशन आपको दिखी। अब वो रिलेटेड की डेफिनेशन अगर आप देखोगे तो वहां फैमिली की डेफिनेशन है। पढ़ो इस बार फैमिली की डेफिनेशन। फैमिली में सिस्टर कवर होता है क्या रिलेटेड में? यस कवर होता है, अगर वो डिपेंडेंट होगी तो। तो नीचे उन्होंने हमें नोट करके दे दिया और नोट में ये बोल दिया कि भाई साहब ओके आप जरूरत पड़े तो आप अज्यूम कर सकते हो कि डिपेंडेंट है। ओके, तो यस ऐसे केस में हम अज्यूम कर लेंगे कि वो डिपेंडेंट है और डिपेंडेंट है, ठीक है, डिपेंडेंट है तो रिलेटेड तो है। तो अब वो रिलेटेड है यहां पे सर अगर नोट नहीं देते तो हम क्या करते, फिर एजम्पशन लेते, फिर एजम्पशन पे आंसर लिखते कि भाई वो डिपेंडेंट है या नहीं है उस पर लिखते। पर अगर एग्जाम में आएगा तो नोट जरूर देंगे। तो अब ऐसे केस में वो रियल सिस्टर है, कंसिडरेशन नहीं है, रिलेटेड से लाया। सडनली आपके दिमाग में क्या आएगा, अरे रिलेटेड से लाया पैरा 4 लग जाता है, पैरा 4 में जी ओके SUPPLY माना जाएगा। नहीं भाई साहब, उन्होंने कहा सिर्फ रियल सिस्टर चेंज करो, बाकी पर्सनल पर्पस के लिए लाया। तो अगर उन्होंने बाकी सिचुएशन सेम रखी है, सिर्फ उन्होंने कहा ओके इतना समझो कि वो रियल सिस्टर है, बाकी सब सेम रखो, तो मतलब उन्होंने बिजनेस के लिए यूज नहीं किया, पर्सनल यूज किया, तो रिलेटेड से भी लाया होगा लेकिन पर्सनल के लिए लाया, बिजनेस के लिए नहीं लाया, तो ये पैरा 4 का भी SUPPLY नहीं माना जाएगा। समझा होगा तो कहिए यस सर। ओके समझा होगा तो कहिए यस सर। फिर बाद में क्या कहते हैं वो, बाद में ये कहते हैं further in the above case if both of them are real sister and Pragati ने बिजनेस के लिए लिया तो फिर ओके फिर वो पैरा 4 का SUPPLY बोला जाएगा। नालायक को कुछ तो टाइप करो, बोलो तो यस सर। ओके तो अब ऐसे केस में बिजनेस के लिए तो फिर वो SUPPLY बोला जाएगा। तो इस तरह से आपको प्रेजेंट करना है। मजा आया होगा, अच्छा लगा होगा तो एमजेड एमजेड टाइप करो अगर दिल से अच्छा लगा हो, नहीं तो बिल्कुल टाइप मत करना, पर दिल से अच्छा लगा होगा तो जितने कनेक्टेड है एमजेड एमजेड टाइप करो। भाई साहब ये हमारा यहाँ पे आंसर प्रेजेंटेशन हो गया, ठीक है। तो ये हमने क्वेश्चन कंप्लीट किया। यहाँ पे फोर्थ नंबर के क्वेश्चन पे आओ।
चलो अब ये क्वेश्चन क्या कहता है? <clears throat> Sudama associate a registered supplier disposes the computer owned by the business without consideration and it has not claimed input tax credit on such computer. Examine whether disposal of computer by Sudama Associates qualifies as a deemed supply as per Schedule 1. तुम्हारे स्टडी मैट में ये क्वेश्चन कवर है। तो अब ये विदाउट कंसिडरेशन वाला, नहीं नहीं याद नहीं करना, हाँ ना कुछ नहीं बोलना, ओके सोचो उसके ऊपर, जाओ शेड्यूल 1 पर, शेड्यूल 1 पैरा 1 में जाओ, पढ़ो उस शेड्यूल 1 पैरा 1। शेड्यूल 1 पैरा 1 में अगर आप जाते हो तो क्या लिखा हुआ है, पढ़ो पढ़ो पढ़ो। परमानेंट ट्रांसफर और disposal of business asset on which ITC have been taken, तो वो SUPPLY बोला जाएगा, SUPPLY बोला जाएगा। भाई साहब अगर आप क्वेश्चन पढ़ लेते हो तो ओके, उन्होंने क्लियर करा है it has not claim the ITC on such computer, कह दिया है, thank you कहो। ओके, क्यों? क्योंकि आईटीसी क्लेम नहीं किया है, तो फिर आपने जो विदाउट कंसिडरेशन दिया है वो विदाउट कंसिडरेशन SUPPLY नहीं माना जाएगा। ओके, वो SUPPLY नहीं माना जाएगा, क्यों? क्योंकि आईटीसी नहीं लिया। भाई साहब ऐसे क्वेश्चन आए और 2 मार्क के लिए आए तो मार्क्स मत छोड़ना। ओके समझा? समझो कि नहीं समझो? ओके समझ गया, चलिए ओके ये क्वेश्चन हमने देखा। क्वेश्चन नंबर 5 पे आ जाओ। हाँ next, Mokshabhoomi Industries has its manufacturing unit in the state of Maharashtra. It stores the finished goods manufactured by it at depot located in the state of Gujarat. ठीक है, depot is owned by okay Punya Bhumi Limited, a related person of Moksha Bhumi Lim-, Industries. अच्छा, तो store the finished goods is manufactured by it at a depot located in, और store depot उसकी ब्रांच नहीं है, डेपो पुण्यभूमि लिमिटेड जो उसका रिलेटेड पर्सन है उसकी ब्रांच है। Okay, Punyabhoomi Limited has not charged any consideration from Mokshabhoomi Industries for usage of depot for storage purpose. कोई कंसिडरेशन नहीं है। Okay, whether storage of goods permitted by Punyabhoomi Limited to Mokshabhoomi Industries qualify as a supply under GST. आ जाओ शेड्यूल 1 में, शेड्यूल सॉरी हाँ शेड्यूल 1 में पैरा 2 में आओ। SUPPLY of goods और services to related person और deemed distinct person in the course of business, तो वो SUPPLY माना जाएगा। भाई साहब पहली बात तो ये डिस्टिंक्ट पर्सन को नहीं है। सेक्शन 25 में डिस्टिंक्ट मतलब आपका ही सेपरेटली रजिस्टर्ड ब्रांच, तो ये आपकी सेपरेटली रजिस्टर्ड ब्रांच नहीं है। ओके, ये आपके रिलेटेड का डेपो है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, रिलेटेड का भी डेपो होगा तो भी ओके। पैरा 2 ये कहता है, सुनिएगा, पैरा 2 ये कहता है कि रिलेटेड को भी दिया तो वो सिचुएशन में ओके यहाँ विदाउट कंसिडरेशन दिया तो भी SUPPLY माना जाएगा। ओके, तो अगर आपने रिलेटेड पर्सन को दिया विदाउट कंसिडरेशन तो qualify the supply even though there is no consideration. Underline करो तो समझेगा, पढ़ाया हुआ है। ओके, नालायक को नेक्स्ट टाइम ओके, लगेगा आपको, फील होगा कि पढ़ा हुआ है भाई, नहीं तो पता चलेगा ओके सर ने कुछ पढ़ाया ही नहीं हमको। ओके, ये समझा कि नहीं समझा? ओके डन। 6 नंबर पे आ जाओ। चलिए उसके बाद में next question, Rishabh enterprises a registered supplier own an air conditioning restaurant in Virar Maharashtra. ठीक है, it has open a liquor shop in Raipur Uttarakhand for trading of alcoholic liquor for human consumption. State whether supply of Maharashtra restaurant to Uttarakhand shop in the course or furtherance of business without consideration will qualify as a supply or not. Okay, एकदम आंसर देने की घाई मत करना, स्टडी मैट में ये क्वेश्चन लिया हुआ है। अब स्टेप बाय स्टेप अपना बुक ओपन करो। बुक ओपन में शेड्यूल 1 पैरा 2 में आओ, आगे सभी शेड्यूल 1 पैरा 2, उसमें आपने रिलेटेड की डेफिनेशन देखी होगी और उसके नीचे सेक्शन 25 डिस्टिंक्ट पर्सन का कॉन्सेप्ट है, दिखा। उसमें मैंने पहले यह कहा था रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट। पहले हम रजिस्ट्रेशन रिक्वायरमेंट पे बात करते हैं। अगर आपकी ब्रांच अदर स्टेट में है जहां से आप सब टैक्सेबल SUPPLY करते हो, अनदर स्टेट में होता है, तो आपको रजिस्ट्रेशन लेने ही पड़ते हैं। तो वो सिचुएशन में तो रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ेगा, स्टेट वाइज आपको कंपलसरी। लेकिन तभी एक पॉइंट मैंने आपको उसमें सिखाया है, क्या सिखाया है कि अगर आपका अदर स्टेट में वो ब्रांच है जहां से आप एग्जाम SUPPLY या नॉन टैक्सेबल SUPPLY करते हो तो उसका आपको रजिस्ट्रेशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। डन, उसका आपको रजिस्ट्रेशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो वैसे केस में आपको रजिस्ट्रेशन नहीं लेना पड़ेगा। फिर हमने 25(4 पढ़ा, पढ़ो मेरे साथ 25(4। 25(4 पढ़ते वक्त हमने क्या देखा? ओके, हमने ये देखा कि अगर आपके ब्रांचेस रजिस्टर्ड है, दोनों भी रजिस्टर्ड है, तो आपके रजिस्ट्रेशन मोर देन 1 है इन सेम स्टेट और डिफरेंट स्टेट, तो वो डिस्टिंक्ट पर्सन माने जाएंगे। और 25(5 पढ़ा, आ जाओ 25(5 पढ़ो, पढ़ो मेरे साथ। अगर आपका एक रजिस्टर्ड प्लेस है और दूसरा डिफरेंट स्टेट में, दूसरा अनदर स्टेट में या डिफरेंट स्टेट में रजिस्टर्ड नहीं भी होगा, नहीं भी होगा, अनरजिस्टर्ड होगा, तभी वो डिस्टिंक्ट पर्सन माना जाएगा। और अगर वो 25(4 में या 25(5 में डिस्टिंक्ट पर्सन माना जा रहा है तो पैरा 2 पे आ जाओ। पैरा 2 कहा जाता है कि जो भी सेक्शन 25 का डिस्टिंक्ट पर्सन है, ओके, डिस्टिंक्ट पर्सन है, उसे अगर आप गुड्स फ्री देते हो तो SUPPLY माना जाएगा। समझा या नहीं समझा? ओके, ये समझा होगा तो यहां पे टाइप करो यस सर समझा। ओके, प्लीज प्लीज मुझे रिस्पॉन्स दो। तो अब ये क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट मेरे से क्या एक्सपेक्ट करती है। ओके, अब आ जाओ, आपने कॉन्सेप्ट को कनेक्ट कर लिया, अब इसका आंसर पढ़ो और अपने आप को सिखाओ कि ये इंस्टीट्यूट एक्सपेक्ट क्या कर रही है। सेक-, सबसे पहले पढ़ो, अरे भाई सेक्शन 23 कोड कर, 23 क्यों कोट किया गया? 23 इसलिए कोट किया गया जो रजिस्ट्रेशन चैप्टर में मैं पढ़ा होगा कि since supply of alcoholic liquor for human consumption in Uttarakhand is a non taxable supply. Alcohol ये नॉन टैक्सेबल SUPPLY है, छह ही प्रोडक्ट है जो नॉन टैक्सेबल है। Rishabh enterprise is not required to obtain registration in respect of same in Uttarakhand. वहाँ रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है, इस पे आपके 50% मार्क्स है। जो स्टूडेंट ने सिंपल इतना लिखा कि now, uh, yes it is a distinct person and para 2 treated as SUPPLY, भाई साहब स्टाइल बहुत हो गई, ओके तेरा स्मार्टनेस तेरे घर पे रख। वो चाहते क्या है, वो चाहते सिखाओ कि अच्छा सेक्शन 23 तो पहला चाहते हैं, फिर यहाँ स्टिकी नोट्स लगाओ। पढ़ना सिर्फ बुक लेके लेक्चर को खत्म करना नहीं है, पढ़ना एक कला है, आर्ट है। सिर्फ लेक्चर एब्जॉर्ब करना, स्पीड में देख लेना 1.5 के, ये आप सिर्फ पूरे पढ़ाई का 20-30% कर रहे हो, आपको ये सारी चीजें पूरी अरेंज करनी पड़ेगी। तो ऐसे सिचुएशन में सेक्शन आपको ये स्टिकी नोट्स लगा और यहाँ लिख दो कि पहले मुझे सेक्शन हिंदी में लिखना पॉइंट्स कि पहले मुझे सेक्शन 23 लिखना है और ये समझाना है। ये प्रैक्टिस जितना करोगे उतना मजा आएगा। हिंदी में लिखना कि ये समझाना है कि वहाँ रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं है। फिर दूसरे लाइन में क्या समझाना है, in this case air condition restaurant in Maharashtra and liquor shop Uttarakhand shall be treated as distinct person. फिर मुझे सेक्शन 25(5 में यह बताना है कि डिस्टिंक्ट पर्सन है, और फिर मुझे बताना है ओके कि भाई उसको जो गुड SUPPLY किया डिस्टिंक्ट पर्सन को, वो पैरा 2 में SUPPLY माना जाएगा। ऐसे 3 पॉइंट्स आपको कवर करना है। ये जितना ज्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपको मजा आएगा। ओके, तो जितना आपको, और यहाँ पे एक कोई ओवरराइड नहीं है। सेक्शन 23 ये बताता है कि रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है ना। <clears throat> नहीं भी होगी तो भी 25(5 के हिसाब से आपका अनरजिस्टर्ड प्लेस भी होगा तो भी वो SUPPLY माना जाएगा क्योंकि वो डिस्टिंक्ट पर्सन है। ये समझ में आया क्या आपको? यस और नो समझा होगा, मजा आया होगा। <clears throat> तो यहाँ पे <coughs> 6 करके एमजेड रखो, 6 करके एमजेड करो। क्वेश्चन नंबर 7 पे आ जाओ, आ गए। <clears throat> अब देखो ये क्या कहता है, Chandragupta Maurya is an artist who makes contemporary paintings, ठीक है, he is registered in the state of Kolkata, ठीक है। Chandragupta Maurya appoints Dhruv Kumar to auction his painting in Maharashtra. Auctioneer appoint किया। Dhruv Kumar arranges for auction and identify potential bidders. The highest bid is accepted and painting is sold to highest bidder.
Invoice for supply of painting is issued by Dhruv Kumar on the behalf of Chandragupta Maurya, but in his own name. Agent ने, एजेंट ने अपने नाम पे इनवॉइस दिया। The painting is delivered to the successful bidder. Examine whether Dhruv Kumar can be considered as an agent of Chandragupta Maurya under para 3 of the schedule 3. भाई साहब प्रिंसिपल और एजेंट जब आपने पढ़ा है, ओके, तो इतना पढ़ा और ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट, ये चार्ट, वो चार्ट, और सवाल जब पूछा और ऐसे ही सवाल एग्जाम में आएँगे तो वो ये सवाल से एक लाइन में आंसर आ जाता है, क्योंकि भाई डिस्कशन उसके ऊपर उतना किया हमने, ओके, एक लाइन में आंसर आ जाता है। ओके, तो ऐसे केस में जहाँ तक है देखिए क्या examine whether Dhruv Kumar can be considered agent of Chandragupta as per para 3। क्या पैरा 3 में, ओके, पैरा 3 इसको अप्लाई होगा क्या? इनवॉइस एजेंट के नाम का है, तो आपको जो मैंने बहुत डेप्थ में पढ़ाया उतना नहीं जाना है, इनवॉइस उसके नाम का बात खत्म करना है। आ जाओ पैरा 3 में, पैरा 3 ऑफ शेड्यूल 1 में आ जाओ। क्या पढ़ा था हमने और लिखना कैसे चाहिए, पहले कलेक्ट करते क्या पढ़ा था। पैरा 3 में पढ़ा था कि अगर प्रिंसिपल ने एजेंट को सप्लाई किया होगा, who makes the further supply on the behalf of principal, तो वो सिचुएशन में ऑल्सो उसमें क्लैरिफिकेशन पड़ा था, और क्लैरिफिकेशन सीबीआईसी का ये कहता है कि पैरा 3 वही केस में अप्लाई होगा जहाँ एजेंट ओन इनवॉइस देगा, तो प्रिंसिपल टू एजेंट जो स्टॉक ट्रांसफर सप्लाई होगा तो वो केस में जीएसटी आएगा, और पैरा 3 सिर्फ गुड्स को अप्लीकेबल होगा। तो ऐसे केस में ओके अगर तो अब लिखना करें तो अब यहाँ पे आपने ये पढ़ लिया, पैरा 3 पढ़ लिया, तो अब, अब उसको लिखे कैसे? लिखने के लिए आंसर पढ़ो, फिर एक स्टिकी नोट्स लो, यहाँ पेज लगाओ, स्टेपल लगाओ, ओके, और ये रियल पढ़ाई होती है। और वहाँ हिंदी में पॉइंट्स लिखो कि मुझे क्या-क्या लिखना है इसके अंदर। पहली रीडिंग ये ऐसी ही होनी चाहिए, पहली रीडिंग घबरा के नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जो चीज में आप एक बार डर गए फिर तो डर गए, और जो डर गया तो ऐसे केस में पहली रीडिंग में कॉन्फिडेंस बढ़ना चाहिए। तो अब यहाँ पे देखो, activity or transaction qualify supply under GST only if undertaken for a consideration and in the course or furtherance of business. यानी पहली लाइन में वो कह रहा है कि सप्लाई तो नॉर्मली तब बोला जाता है जब कंसिडरेशन होता है, लेकिन ओके सेक्शन 71C शेड्यूल 1 पैरा 3 कहता है supply of goods by principal to agent where agent undertakes supply of such goods on the behalf of principal is considered a supply even made without consideration. अब यहाँ पे आपको दो क्लॉजेस दिए पैरा 3 के, क्लॉज ए और बी, दोनों देने लिखने की जरूरत नहीं है, क्लॉज ए ही लिखो, ओके, सेलिंग एजेंट वाला लिखो, बाइंग एजेंट वाला लिखने की आपको जरूरत नहीं है। Okay, without consider provided in further supply, okay, invoice for further supply is issued by agent in his own name plus ये। तो अब अगर मैं पेपर चेक करूँ, अब पता नहीं कौन रहेगा, लेकिन इमेजिन करो मैं पेपर चेक करूँ, तो मैंने ये देख लिया भाई साहब बहुत अच्छा लड़का है ये, सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन देख लिया, अरे भाई साहब बहुत अच्छा लड़का है, okay, issued by the agent in his own name, ये लाइन देख ली, अरे भाई साहब ओके क्या आप रुला देगा, okay in his own name रुला देगा, तूने CBIC clarification, sir clarification number लिखना जरूरी है क्या? नहीं, क्लैरिफिकेशन नंबर लिखने की कोई जरूरत नहीं है। ओके समझ में आया क्या? तो अब रुला मत यार। तो अब ऐसे केस में यहाँ पे जहां तक है डिस्कशन एंड कंक्लूजन, ओके, तो अब अगर ये तीनों हम देखें तो Dhruv Kumar is not merely providing auctioneer service to Chandragupta Maurya but also okay also supplying painting on the behalf of Chandragupta Maurya to successful bidder and has authority to title the transfer. Okay, अब डायरेक्ट कंक्लूजन ऐसा मत लोगो, no okay it is a para 3 agent and it should be treated as supply, नहीं ओके जब मत करो, स्टाइल तो देखो लिखने की, और फिर अपने नोटबुक में नोट्स निकालो, नोट्स में लिखो ओके ये आनी चाहिए, स्टाइल देखो, स्टाइल अपन का स्टाइल है, ओके ये स्टडी मैट का स्टाइल है, तो ऐसे केस में ये वर्ड आने चाहिए, ऐसा लिखो आपके नोट में कि okay agent took the authority to transfer the title, okay hence, तो इसलिए ओके उसके नाम का इनवॉइस है, इसलिए वो पैरा 3 का एजेंट बोला जाएगा, और जो प्रिंसिपल एजेंट के बीच में स्टॉक ट्रांसफर हुआ उस पे जीएसटी आ जाएगा। ओके ये समझा या नहीं समझा? बोलो भाई, ये समझा या नहीं समझा? यस और नो? ठीक है, चलो अब एक नंबर के क्वेश्चन पे आ जाओ। हम्म। अब एक नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है? Messrs Chand is a manufacturer of paper product having a factory at Pune, Maharashtra. Maharashtra का बंदा है। Okay, Messrs Kela and Messrs Bela of Mumbai, Maharashtra appointed as agent to sell the product on the behalf of Chand. एक केला है तो दूसरा बेला है, दोनों एजेंट्स है और वो अपॉइंट किए चांद ने। The condition that both of them guarantee, दोनों गारंटी दे रहे हैं the realisation of payment from the buyers, दोनों गारंटी दे रहे हैं कि भाई बायर से जो पेमेंट नहीं हुआ तो हम गारंटी देते हैं। मतलब ये कौन है? डीसीए। डीसीए वाला कॉन्सेप्ट ओके आपको पढ़ना है, डीसीए वाला कॉन्सेप्ट आपको पढ़ना है, हर चीज पढ़ना है। पहले क्वेश्चन क्या कहता है वो देखो। Both Messrs Kela and Messrs Bela provide short-term borrowing facility to buyer. Buyer को borrowing facility provide करते हैं। From timely payment of dues against the supplied made to them. And for they, they charge interest भी charge करते हैं from ultimate buyer. While Messrs Kela raises the invoice in the name of Mr. Chand, पर क्या हुआ, केला ने इनवॉइस खुद का नहीं बनाया। ओके, केला ने जो इनवॉइस बनाया ओके किसके नाम का, मिस्टर चांद। और Bela raise the invoices in own name, Bela own name का है। मजा आ गया, केस बहुत ही बढ़िया बनाया। In the light of provision of contained in para 3 of schedule 1, kindly explain the treatment of interest charge. बाकी मत बताओ हमें, ओके वो supply इंटरेस्ट का क्या होगा ये बोलो। Okay Kela and Bela is above mention cases CA final July 21 exam में है ना, मजेदार क्वेश्चन पूछा एग्जाम में। ओके <clears throat> चलो आ जाओ यहाँ पे, फटाफट आ जाओ। अगर आप ये देखते हो, अ, पैरा 3 पे आ गए। पैरा 3 में हमने एक कॉन्सेप्ट डेवलप किया था, क्या कि अगर प्रिंसिपल एजेंट को SUPPLY करता है वो फर्दर टेक, अ, SUPPLY, अ, तो इन दैट सिचुएशन एजेंट अगर खुद का इनवॉइस बनाता है तो SUPPLY between principal to agent यहां पे पैरा 3 में आएगा और जीएसटी लगेगा, स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी लगेगा। लेकिन अगर एजेंट खुद का इनवॉइस नहीं बनाता है, किसका इनवॉइस बनाता है, प्रिंसिपल का इनवॉइस बनाता है, तो वो केस में यहां पे ध्यान सुनिएगा, वो केस में यहां पे <clears throat> स्टॉक ट्रांसफर पे जीएसटी नहीं आएगा। डन। अब ज्यादा डेप्थ में मत जाना, कमीशन एंड ये एंड वो, वो तो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी है। ओके, क्या पूछा, ये मेन प्रैक्टिस है आपकी, ये मेन प्रैक्टिस है, एग्जाम में स्कोर करना है तो। अब पूछा उसने इंटरेस्ट का, हमने कुछ चार्ट्स बनाए थे, अगर आपके पास वो चार्ट बुक होगी जो चार्ट आपने बनाए तो उसमें क्रॉस पेज नंबर आपने लिखे होगे, बुक में भी लिखो, बुक में भी लिखो कि कौन से रजिस्टर पेज पे आपने चार्ट बनाया, तो बहुत हेल्प होगी आपको। तो आपने अगर बनाए होगे तो डीसीए का चार्ट देखो, डेल क्रेडिटरी एजेंट का चार्ट देखो। हमने क्या देखा था, हमने ये देखा था कि अगर ओके यहाँ पे केला, केला मतलब ऐसा डीसीए जो खुद का इनवॉइस नहीं दे रहा है, खुद का इनवॉइस नहीं दे रहा है, तो वो सिचुएशन में ओके यहाँ डेल क्रेडिटरी एजेंट ने बायर को जो शॉर्ट टर्म लोन लिया वो इंटरेस्ट ऑन लोन बोला जाएगा और वो इंटरेस्ट ऑन लोन वैल्यू में ऐड नहीं होगा, क्योंकि इनवॉइस प्रिंसिपल का है, वो सेपरेट ट्रांजैक्शन है, वो वैल्यू में ऐड नहीं होगा और वो इंटरेस्ट यहाँ पे बोरोइंग का इंटरेस्ट बोला जाएगा। हाँ वो एग्जाम्प्ट है, वो बात अलग है, पर वो वैल्यू में ऐड नहीं होगा। Is it clear? लेकिन बेला जो है, ओके, बेला खुद का इनवॉइस दे रहा है, तो बेला अगर खुद का इनवॉइस दे रहा है तो डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन है, और डिले पेमेंट ऑफ कंसिडरेशन क्योंकि इनवॉइस खुद का है तो वो सेक्शन फिफ्टीन टू डी में ऐड किया जाएगा। अब भाई साहब अगर आप ये आंसर देखो ना, देखो इसलिए मैं कहता हूं कि ओके सब्जेक्ट को पढ़ के डर मत जाना डीटी और आईडीटी, क्योंकि वहां अगर सर्कुलर देखो ना तो सर्कुलर में इतने मैंने लिखा हुआ है कि घुमा दिया आपको। ओके अगर वो सर्कुलर पढ़ने जाओगे, लेकिन जब ये क्वेश्चन और आंसर पढ़ोगे ना तो आप बोलोगे यार कितना ईजी है लिखना। इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट रेगुलर बुक देख के ही डर जाते हैं। ओके कभी कभी मैंने तो इस बार की रेगुलर बुक बहुत अच्छी बनाई है, ओके बहुत ही पॉइंट वाइज मैनर में लिया है, ओके बहुत कंप्लीटली रिफॉर्म किया, पहले भी बहुत अच्छी थी नो डाउट, और अभी तो उससे भी अच्छी है। ओके प्रगति करना ये इंसान का नेचर है, मतलब <laughs> यहाँ पे तो जहां तक देखा जाए तो अब ऐसे केस में देखो कितना पॉइंट वाइज मैनर में यहाँ दिया है। ओके और इतना भी आपने कर लिया तो इनफ, अगर उसकी लैंग्वेज मुश्किल जा रही है तो Questionnaire की लैंग्वेज देख लो। ओके ओके केला and Bela are del credit agent, मतलब वो क्या चाहते हैं, अगर आप स्टिकी नोट्स बना रहे हो तो पहले मुझे हिंदी में लिखना, पहले मुझे लिखना, ओके ये बताना है कि वो डेल क्रेडिट एजेंट है, और यहाँ बाद में जो भी पॉइंट्स लिखोगे स्टेपल कर देना। ये आदत इतनी अच्छी है, मैंने इतनी फॉलो की थी चार्ट वाली और ये क्वेश्चन आंसर के पॉइंट्स लिखने वाली आदत। ओके मुझे ये सेक्शन लिखना पड़ेगा, फिर आखिरी दिन मुझे ये सेक्शन याद करना पड़ेगा। भाई साहब I got IDT 81 marks, DT 78 marks and law 76, बाकी सब्जेक्ट के मत पूछना, पर मैंने इतनी फॉलो की, इतनी फॉलो की ये आदत। मेरे सब Questionnaire में वो ऐसे स्टेपल के सब पेजेस दिखते थे, स्टिक, स्टिकी नोट्स नहीं, वो तो निकल जाती थी, मैं स्टेपल मार के रखता था। ओके तो एग्जाम के टाइम मुझे, और फिर मैं एक समरी पढ़ते पढ़ते बनाता था, ये सेक्शन याद रखना है, ये सेक्शन याद रखना है, ये केस लॉ याद रखनी है, ये क्लैरिफिकेशन जो है वो याद रखना है। ओके अभी जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपको एग्जाम के टाइम हेल्प होगा। ओके तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक देखा जाए DCA fall under the ambit of para 3 of 1. Okay, if invoice for the supply of goods issued is in own name, यानी आप हिंदी में पॉइंट क्या लिख रहे हो, मुझे ये लिखना पड़ेगा कि इनवॉइस ओन नेम में होगा तो वो पैरा 3 का एजेंट बोला जाएगा। However, if invoice of supply of goods issued by supplier customer either himself or through DCA, DCA is not an agent in terms of, पर इनवॉइस अगर प्रिंसिपल का होगा और सप्लायर ने डायरेक्ट कस्टमर को दिया होगा, सप्लायर ने डायरेक्ट कस्टमर को दिया जाए तो वो एजेंट नहीं बोला जाएगा। हिंदी में लिखो कि मुझे वो भी पॉइंट लिखना पड़ेगा। Okay, thus Bela is an agent.
Okay, of Messrs Chand in terms of para 3, तो बेला ही सिर्फ जो है ओके पैरा 3 का एजेंट बोला जाएगा, not Kela. Where DCA is not an agent under para 3, अगर वो पैरा 3 का एजेंट नहीं है तो ऐसे सिचुएशन में temporary short term loan being provided DCA to buyer is okay supply of service by DCA to recipient on principal to principal and independent supply, ये वर्ड आना चाहिए, वो इंडिपेंडेंट सप्लाई है। Okay, said supply specifically exempt from tax and interest charge by Kela is an independent supply and exempt from tax, मतलब वो इंटरेस्ट को एग्जम्पशन है क्योंकि लोन एडवांस डिपॉजिट का है और वो एग्जम्प्ट फ्रॉम टैक्स है। लेकिन, लेकिन अगर वो अपना ओन इनवॉइस देता है, पैरा 3 का एजेंट है, ओके पैरा 3 का एजेंट है, ओन इनवॉइस देता है, तो वो केस में वो वैल्यू में ऐड किया जाएगा। भाई साहब अगर वो सर्कुलर पढ़ने दिक्कत जा रही है तो ये क्वेश्चन पढ़ लो, बहुत ही सिंपल वे और पॉइंट वाइज मैनर में मैंने बना के दिया है। ओके आपको बहुत हेल्प होगा। Okay done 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 done, okay done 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 done. चलिए तो ये हमने देखा यहां पे ये क्वेश्चन 21 पे आओ। Answer the following question independently. Rob Shareholding Limited, an approved intermediary, has entered into an agreement wherein certain securities were to be lent to okay Dhandhan Bank. Okay, securities lend की गई okay to Dhandhan Bank under securities lending scheme. Dhandhan Bank pays specified lending fees against such lending of securities to it. Explain the taxability of transaction involved in securities lending scheme. Study mat. Security lending scheme कहां पढ़ा था? चलो आ जाओ मैं बताता हूं आपको कहां पढ़ा था। हमने ये पढ़ा था मनी और सिक्योरिटीज की डेफिनेशन में। ओके, तो हमने मनी और अगर आपको ध्यान होगा तो हमने जहां सेक्शन स्टार्ट किया था वहां पे मनी का डेफिनेशन होगा, सेक्शन 7 स्टार्ट किया था वहां मनी का डेफिनेशन होगा और बाद में सिक्योरिटीज का डेफिनेशन होगा, जिसमें हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट का टेबल भी देखा था, वो दिखेगा आपको। उसके नीचे मैंने एक क्लैरिफिकेशन लिया था, दिखा आप सभी को? दिखा होगा तो डी टाइप करो। सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम का एक क्लैरिफिकेशन लिया था और सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम में अगर आप सिक्योरिटीज लेंडिंग करते हो तो वो सिचुएशन में यहां पे यस वो इन रिलेशन टू अरेंजमेंट और to facilitate the, uh, transaction in security कहा जाएगा, वो सर्विस कहा जाएगा और उसके ऊपर जीएसटी आएगा। ओके, तो हमने ये भी पढ़ा था। तो okay, securities lending scheme facilitate the lending and borrowing of the security. अगर आप स्टिकी नोट्स निकाल रहे हो तो अपने आप को समझाओ, हिंदी में पॉइंट्स लिखो कि पहले मुझे लिखना पड़ेगा कि ये जो है okay facilitate lending and borrowing of securities है। आपको सिक्योरिटी लेंडिंग स्कीम में ओके वो ईयर याद आए तो ठीक, नहीं तो छोड़ देना। Securities neither covered in the definition of good not covered in the definition of service, ये भी पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है, आपको ये लिखना पड़ेगा। सिक्योरिटी नहीं आती है गुड्स और सर्विस के डेफिनेशन में। Okay, transaction security which involve disposal of security is not a supply.
Not taxable. But CBIC clarification, इसको आंसर लिखते वक्त अंडरलाइन करना। एसएलएस, ओके, एसएलएस मतलब securities lending scheme does not treat lending of security और disposal of security and therefore is not excluded from the definition of service. CBIC clarification कहता है कि भाई जो आप सिक्योरिटीज लेंडिंग करते हो वो सिक्योरिटी नहीं है, ओके, तो वो क्या है, वो to facilitate the, facilitate the borrowing in security है। Okay, lending fees charge to the borrower, okay, for consideration is taxable, okay, it's a facilitating and lending of borrowing of securities, और वो सेपरेटली उसके ऊपर टैक्स आएगा। ओके, इसमें से एक दो पॉइंट कम करना, कम कर सकते हो, लेकिन मेन ओके क्या क्या आना चाहिए कि वो फैसिलिटी है। ओके, गुड्स के डेफिनेशन में सिक्योरिटी नहीं आती है, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शंस एक्सक्लूड किए है, but to facilitate the security वो सर्विस इंक्लूड किया है और ये SUPPLY OF SERVICE माना जाएगा और जीएसटी के स्कोप में आएगा। Second question, Vikramaditya is salaried employee and is planning to invest in stock. He has opened a trading account with Vaidya Brokers. During the month, Vikramaditya undertook future contract without physical delivery of option but cash settled on expiry of contract date. Square off कर दिया contract 35 lakhs में. विक्रम, ओके, और कौन सा contract है? He opened a trading account with, with, uh, with the broker. Vikram out to future contract लिया और सेटल ऑफ कर दिया, स्क्वायर ऑफ कर दिया। Vikramaditya need your advice whether such future con-, future contract undertaken by him liable to GST? No. Okay, वो डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट है, वो सिक्योरिटीज में आता है, ओके, और नॉट लायबल टू जीएसटी है क्योंकि उसने यहाँ पे स्क्वायर ऑफ कर दिया। लेकिन अगर आप देखते हो तो कमोडिटी के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गए और वो आपने स्क्वायर ऑफ नहीं किए होगे, कमोडिटी के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो गए और वो आपने स्क्वायर ऑफ नहीं किए होगे तो और डिलीवरी ली होगी तो फिर वो SUPPLY माना जाएगा, अदरवाइज आपने स्क्वायर ऑफ कर दिए तो वो SUPPLY नहीं माना जाएगा। चलो ये हमने देखा। क्वेश्चन नंबर 23 पे आओ। नाउ ये क्या कहता है, Rudraksh Kapoor, owner of Rudraksh Publishing House, Ghaziabad, UP, donated some money, donated some money to Divya Prakash Charitable Trust in the memory of his late father. The Divya Prakash Charitable Trust constructed a room in a school run by it from the donation and wrote donated by Rudraksh Kapoor in the memory of his father. Name plate लगाई गई. On the door of the room so constructed, examine whether the money donated by Rudraksh Kapoor is liable to GST. Oh, answer मत देना, प्लीज प्लीज प्लीज, आंसर नहीं चाहिए मुझे, नहीं चाहिए तुम्हारा आंसर। जाओ कंसिडरेशन की डेफिनेशन में जाओ, जाओ जाओ प्लीज जाओ। कंसिडरेशन की डेफिनेशन में हमने क्या देखा था? हमने देखा था मनी, अदरवाइज, एक्ट या फॉरबिरेंस, ठीक है। फिर हमने उसके नीचे एक डिस्कशन किया SUPPLY फॉर कंसिडरेशन, आपका SUPPLY फॉर कंसिडरेशन होना चाहिए, quid pro quo, quid pro quo, okay, आप मतलब रेसिप्रोसिटी होनी चाहिए। तो ऐसे केस में हाँ चैरिटेबल एक सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन था, आ, वो पढ़ो सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन। अगर आपको डोनेशन मिलता है पर उसके अगेंस्ट में आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है, There is no relationship of quid pro quo, तो वो सिचुएशन में वो SUPPLY नहीं बोला जाएगा, वॉलंटरी डोनेशन जीएसटी नहीं आएगा। पर अगर आपके ऑब्लिगेशन होगा अगेंस्ट दैट डोनेशन कि आपको ऐड करना है तो SUPPLY बोला जाएगा। तो in above case if Divya Prakash Charitable Trust, second, second पढ़ो, Divya Prakash Charitable Trust has written on the door of the room constructed from money donated by Rudraksh Kapoor in the school run by donated by Rudraksh Publishing House Ghaziabad. दोनों में फर्क है। पहले एक्ट ऑफ फिलांथ्रोपी है, एक्ट ऑफ ग्रेटिट्यूड है, ओके ये वर्ड आने चाहिए, और दूसरा ओके मार्केटिंग है, क्योंकि कंपनी बिजनेस का नाम लिखा गया, मार्केटिंग है। तो पहले केस में एक्ट ऑफ फिलांथ्रोपी है, okay public recognition philanthropy act, okay and not for publicity, ये लाइन आनी चाहिए। ये सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन आना चाहिए आपका, ओके सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन क्या कहता है, फिर ये लाइन आनी चाहिए, और आपका कंक्लूजन आना चाहिए कि वो SUPPLY नहीं बोला जाएगा। लेकिन सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन में ये भी कहा है कि अगर वो यहाँ पे donation received by charitable are treated as consideration only if they are exit quid pro quo, there is an obligation on the part of recipient. हाँ, क्विड प्रो को अगर ये वर्ड लिख पाओ तो अच्छी बात है, होगा तो ही SUPPLY बोला जाएगा। Okay, thus GST is not leviable where all following three conditions satisfied: gift or donation made to a charitable organization, payment has the character of gift or donation and purpose of philanthropic, तो नहीं आएगा। तो पहले केस में अब ओके, यहाँ पे अगर आपको एग्जाम में टाइम नहीं है इतना लिखने के लिए तो इसको शॉर्ट भी कर सकते हो। ओके, शॉर्ट कह सकते हो कि सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन ये बोला, ओके, और डायरेक्ट आप आंसर पे आ सकते हो, ये रिपीट नहीं भी किया तो भी चलेगा, तीन पॉइंट डायरेक्ट आप आ सकते हो कि भाई expression of gratitude, public recognition, not aim of advertisement, तो ऐसे केस में जीएसटी नहीं आएगा। पर अगर बीइंग एडवर्टाइज होगा तो वो SUPPLY, SUPPLY माना जाएगा और क्विड प्रो क्वो रहेगा, जीएसटी आ जाएगा। ओके, तो ये हमने देखा। चलो चलिए दोस्तों, ये क्वेश्चन देखो यहाँ पे, Angad Private Limited is engage in the business of distribution of construction material, ठीक है, as an, as an incentive Angad Private Limited pays amount of 75 lakhs to its employee upon achieving a specified sales target, ठीक है। The incentive is a part of salary of the employee. Incentive is a part of salary of the employee and applicable tax is deducted at source as per the relevant income tax provision. Angad Private Limited is of view that GST is not leviable on such incentive paid to the employee. Whether the view taken by Angad Private Limited is correct or not. जाओ नोट्स निकालो। नोट्स में सबसे पहले शेड्यूल 2 में जाइए। ओके, यहाँ पे यस शेड्यूल 2 में जाओ, और आपको टाइम लग रहा है तो पॉज करके जाना, ओके, ये सेशन को, ठीक है। तो जो लाइव स्ट्रीमिंग में वो तो पॉज नहीं कर सकते, लेकिन बाकी तो कर सकते हैं। शेड्यूल 2 में अगर आप जाओगे तो, सॉरी शेड्यूल 2 में नहीं, शेड्यूल 1 में जाना प्लीज। शेड्यूल 1 में पैरा 2 है। पैरा 2 क्या कहता है, अगर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को गिफ्ट दिया, गिफ्ट दिया यहाँ पे और वो गिफ्ट पचास हजार के ऊपर होगा तो वो सिचुएशन में यहाँ पे जीएसटी सॉरी पचास हजार या उससे कम होगा तो जीएसटी नहीं आएगा, पचास हजार के ऊपर होगा तो टोटल अमाउंट पे जीएसटी आएगा। पॉइंट नंबर वन। एक और अच्छी बात आपको बताता हूँ, वो ये है कि अगर आप गिफ्ट मनी में देते हो, काइंड में नहीं देते हो, मनी में देते हो, तो वो तो ट्रांजेक्शन इन मनी हो जाता है, फिर वहां तो जीएसटी आता ही नहीं है। ये जो प्रोविजो अप्लाई होती है पैरा टू ऑफ शेड्यूल वन की, अगर कोई गिफ्ट आपने काइंड में दिया, गुड्स के फॉर्म में दिया, क्योंकि पैरा टू गुड्स को लगता है, या सर्विस के फॉर्म में दिया और वैल्यू पचास हजार के ऊपर दिया, तो वो ऐसे सिचुएशन में जहां तक है यहाँ पचास हजार के ऊपर जीएसटी आता है। ये हम क्वेश्चन नंबर नाइन देख रहे हैं। तो अब जहां तक देखा जाए वो एक पैरा था। फिर हमने शेड्यूल थ्री में, शेड्यूल थ्री में जाओ, जाओ मैपिंग करो, याद करने की बिल्कुल कोशिश मत करो, मैपिंग करो मेरे साथ। शेड्यूल थ्री में अगर आप जाओगे तो शेड्यूल थ्री में पैरा वन कहता है अगर यहाँ पे कोई भी कंसिडरेशन एम्प्लॉय को मिलता है इन रिलेशन टू और in the course of employment, तो वो SUPPLY बोला ही नहीं जाएगा। फिर हमने एक सर्कुलर देखा था, और सर्कुलर हमने क्या देखा था कि अगर कोई भी परक्विजिट्स या इंसेंटिव दिए गए और in the course of employment दिए गए जो अग्रीड थे, तो वो सिचुएशन में जीएसटी नहीं आएगा। हाँ, जो एग्रीड नहीं होगा और गिफ्ट होगा, कैश में नहीं होगा, गिफ्ट होगा, तो वो केस में ओके पचास हजार के ऊपर जीएसटी आएगा। इसलिए मैं बहुत से मेरे क्लाइंट को कहता हूँ कि यार कोई गिफ्ट मत दे, दिवाली का अगर तेरे को कुछ देना है तो कैश देके खत्म कर, क्योंकि कैश दिया तो ट्रांजेक्शन इन मनी हो जाता है, गिफ्ट दिया तो ओके और वो एग्रीड नहीं होगा तो वो पैरा टू लग जाता है। ये केस स्टडी पढ़ने के बाद यहाँ पे क्लियर समझ में आ रहा है कि ये जो भी सेवेंटी टू थाउजेंड का इन सेवेंटी फाइव थाउजेंड का इंसेंटिव दिया गया, ये in the course of employment दिया गया और in the course of employment दिया गया, शेड्यूल थ्री पैरा वन लग जाएगा, ओके, और उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। समझा क्या बेटा? ओके, अब आंसर प्रेजेंटेशन का तरीका देखो। बहुत सी बार आप ऐसे भी स्टार्ट कर सकते हो, legal provision, discussion and conclusion, या कभी-कभी पहली लाइन ऐसे भी लिख सकते हो, yes Angad private limited view is correct. Correct क्या है कि उसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। इससे जो एग्जामिनर पेपर चेक करता है उसको समझ जाता है कि आपको आंसर आ गया, अब वो उसमें उसको क्या देखना है वो देख लेगा। अब इतना तो पढ़ने के लिए उसके पास टाइम नहीं है, पर क्या देख लेगा कि आपने शेड्यूल, ओके यहाँ पे शेड्यूल थ्री पैरा वन का रेफरेंस दिया, ठीक है, शेड्यूल थ्री पैरा वन, क्योंकि केस शेड्यूल थ्री पैरा वन में आती है, उसकी प्रोविजन आपने लिखा, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का झगड़ा हुआ, अगर आपको याद होगा तो मैंने रेगुलर क्लास में पढ़ाया था, तो सर्विस एम्प्लॉय ने एम्प्लॉयर को दिया in the course of in relation to employment आपने लिखा, और फिर आपने ये भी लिखा कि it not in the nature of gift, वो मेन मेन पॉइंट देखेगा कि in the nature of gift नहीं है, ओके ये पार्ट ऑफ सैलरी है, ओके तो ये not treated as SUPPLY और इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा। तो जो जो पॉइंट पे सामने वाले का ध्यान लाना है वो अंडरलाइन सेम पेन से कर लेना बॉस, सेम पेन से अंडरलाइन चलती है। और वो केस में आपको जो है यहाँ पे, अब मैं अगर एक, अ, पेपर चेक करूं तो मैं क्या देखूंगा, यस आपने आंसर दे दिया, मुझे चार चीजें देखनी है आपके आंसर में, शेड्यूल थ्री जिसको हाईलाइट किया, सर अगर शेड्यूल थ्री पैरा वन याद नहीं आया तो नहीं याद आया तो फिर उसके पीछे गलत मत लिखना, मार्क्स कट जाएंगे। आपको अगर याद नहीं आता है तो वो सिचुएशन में फिर प्रोविजन लिखो और उस प्रोविजन को अंडरलाइन करो कि service by employee to employer in the course और इन रिलेशन टू एम्प्लॉयमेंट, उसको अंडरलाइन करो। सर अगर ये भी नहीं याद आया तो नो जीएसटी इज पेबल। अगर सर वो भी याद नहीं आता छोड़ दो ना भाई, क्यों दिमाग लगाते हो उसके पीछे। ओके, तो ये समझा गया, समझा होगा यहाँ पे तो जीरो नाइन टाइप करो, ये क्वेश्चन नंबर नाइन था। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर टेन में। क्वेश्चन नंबर टेन पे ये भी अच्छा क्वेश्चन है। Krishnadev is a trader base in India. Ramakrishna brother, Ramakrishna brother of Krishnadev is located in China. ठीक है, ब्रदर है और चाइना का है भाई, China, and is also engaged in the business of trading of goods. Krishnadev placed an order with Ramakrishna for procurement of certain goods from the local market in China. Krishnadev ने ऑर्डर दिया विद रामाकृष्णा कि भाई गुड्स को प्रोक्योर कर लोकल मार्केट ऑफ चाइना से। Before shipment of goods from China to India, Krishnadev sold such goods to Cristiano, a trader located in Brazil. The goods were subsequently shipped from China to Brazil. Goods बाहर के बाहर निकल गया, गुड्स इंडिया में आए नहीं। Comment on taxability of transaction between Krishnadev and Cristiano under the GST in India. If taxable, determine the place of supply for the same. ये आरटीपी नवंबर 19 में क्वेश्चन है और स्टडी मैट में ओके यहाँ पे क्वेश्चन है। तो अग-, अगर आप इसका रेफरेंस लेना चाहते हो तो आ जाइए शेड्यूल थ्री में। अब शेड्यूल थ्री में अगर आप आते हो दोस्तों तो शेड्यूल थ्री में पैरा सेवन पे आना, पैरा सेवन पे आना। पैरा सेवन क्या कहता है, रीड करो, नहीं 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 याद करने की कोशिश नहीं करना, रीड करो। शेड्यूल थ्री कुछ एक्टिविटी सप्लाई नहीं बोली जाती है, उसमें पैरा सेवन पे अगर आप आओगे तो पैरा सेवन जो है ये कहता है कि अगर supply non taxable territory to non taxable territory होगा और वो गुड्स इंडिया में एंटर ही नहीं हुआ होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये वर्ड दिखने चाहिए आपके यहाँ पे पेपर चेकर जो भी रहेगा उसको कि नॉन टैक्सेबल टू टैक्सेबल नहीं हो रहा है और नॉट एंटर्ड इन इंडिया, ये वर्ड बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो ऐसे सिचुएशन में जहां तक है वो सप्लाई नहीं बोला जाएगा। तो ऐसे केस में आप पैरा सेवन में आ गए, ओके, सप्लाई नहीं बोला जाएगा तो गिवन केस में not treated as supply. Okay, and since transaction is not liable to GST, question of place of supply does not arise. अब ट्रांजैक्शन पे जीएसटी नहीं है तो प्लेस ऑफ सप्लाई क्या होगा वो तो सवाल ही नहीं। उन्होंने पूछा डिटरमाइन प्लेस ऑफ सप्लाई, भाई साहब प्लेस ऑफ सप्लाई कंफ्यूज को कर रहे हो, जब सप्लाई ही नहीं है तो प्लेस कहां से डिसाइड करेंगे, पहले तो सप्लाई होना चाहिए। तो ये आपका आंसर रहेगा। अच्छा क्वेश्चन था, हाईलाइट करना एग्जाम में आ सकता है। ओके, आरटीपी के क्वेश्चंस रिपीट होते हैं भाई साहब, ठीक है, चलो।
चलिए नेक्स्ट, नाउ ये आरटीपी नवंबर 23 का क्वेश्चन है। Monty Limited enter into a high sea sale transaction with Fuji Limited for certain goods. Monty Limited wishes to understand taxability of high sea sale under GST law and under customs law. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। Examine whether the view taken by Monty Limited is correct or not. सबसे पहले तो उन्होंने दोनों लॉ में पूछा है हाई सी सेल का यहाँ पे इंपैक्ट क्या होगा। अगर आपके पास कस्टम की बुक होगी तो वो लेके बैठो, नहीं तो पॉज करके बैठो। मैं आपको बताऊंगा कस्टम की बुक में भी मैंने हाई सी सेल कहाँ पढ़ा है। पहले तो जीएसटी में देख लेते हैं। अगर हम जीएसटी लॉ पढ़ाए तो आप शेड्यूल 3 में होगे, शेड्यूल 3 में आ जाओ और शेड्यूल 3 में पैरा 8 यहाँ पे और क्लॉज बी। शेड्यूल 3 में पैरा 8 क्लॉज बी क्या कहता है? पैरा 8 क्लॉज बी ये कहता है कि अगर गुड्स इंडिया में क्लियरेंस होने के पहले अगर बेचा गया, बिफोर क्लियरेंस इन इंडिया अगर वो बेचा गया, जिसे हम हाई सी सेल कहते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, तो वो केस में जो इंडिया में ट्रांजेक्शन हुआ उस पर जीएसटी नहीं आएगा। Supply of goods by consignee to any other person by endorsement of document of title after the goods have been dispatched from foreign port of origin located outside India but before clearance for home consumption. Sir इतना याद रखना पड़ेगा क्या? याद रहा तो अच्छी बात है, अदरवाइज आप ऐसा भी लिख सकते हो। अगर आपने पैरा लिख दिया तो सिंपल वे में लिख सकते हो कि in case of high sea sale before clearance in India, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, before clearance in India any supplies made then on which, uh, then it would not be treated as supply as per para 8 clause B of schedule 3. Schedule 3 आपने कोट कर दिया, ठीक है, वो सप्लाई तो नहीं बोला जाएगा जीएसटी के हिसाब से, तो हमने यहाँ पे आंसर दे दिया। अगर आप जाते हो कस्टम्स में, कस्टम में जाइए वेयर हाउसिंग चैप्टर में, वेयर हाउसिंग चैप्टर में मैंने थर्ड पेज पे, अगर वेयर हाउसिंग चैप्टर में आप जाते हो तो थर्ड पेज पे मैंने सेक्शन, आई थिंक सेक्शन 59 के नीचे होगा, तो वेयर हाउसिंग चैप्टर अगर आपका कस्टम हुआ होगा तो, नहीं हुआ होगा तो आपका बाद में कवर हो जाएगा। तो वेयर हाउसिंग चैप्टर में अगर आप सेक्शन 59 के नीचे देखते हो तो मैंने वेयर हाउस सेल और हाईसी सेल लिया है। वेयर हाउस सेल में आपका जो प्राइस होता है वो ओरिजिनल प्राइस लिया जाता है, यानी वेयर हाउस में अगर सेल हुआ तो ओरिजिनल इंपोर्टर का प्राइस लिया जाता है। लेकिन हाईसी सेल में, ओके, अगर आपको याद होगा तो हाईसी सेल में जो इंडिया का सेकंड प्राइस हुआ, क्योंकि इंडिया में एंटर होने के पहले वो बेचा गया, हाईसी सेल हुआ, इसलिए इंडिया का जो लास्ट प्राइस है वो लिया जाता है। वो अगर आपको दिख रहा होगा, बहुत अच्छा डिस्कशन था। तो according to custom act section 14, okay, value for the purpose of charging custom duty on imported goods is value at the time of importation, okay, that is at the time of filing bill of entry. Further, IGST on imported goods also levied at the time of filing bill of entry. In case of high sea sale, assessable value of imported goods for levy of custom duty and IGST on the basis of price paid by last high sea sale buyer who filed the bill of entry. Okay, तो आपका जो लास्ट ट्रांजैक्शन होगा वो लिया जाएगा। और भाई साहब ऐसा क्वेश्चन आया ना, ओके, तो दोनों आपको प्रोविजन याद होनी चाहिए और दोनों प्रोविजन मैंने लिया।
यहाँ पे जीएसटी में भी लिया और कस्टम्स एक्ट में भी हमने कवर किया है। तो जीएसटी में जो सेल होती है लास्ट सेल, उस पर जीएसटी नहीं लगता है, पर उस पर वो लास्ट सेल पे कस्टम्स में बीसीडी और आईजीएसटी लग जाता है, कस्टम्स में लगता है बीसीडी और एसीडी थ्री सेवन। आई होप आपको ये समझा होगा। ओके, तो चलिए, ये अच्छा क्वेश्चन था, हाईलाइट करना एग्जाम में आ सकता है। अब देखिए ये क्वेश्चन स्टडी मैट में है, लेते हैं। XYZ consultancy registered in Bangalore supply technical consultancy services to its clients. ठीक है, technical consultancy services to its client. It has been providing technical services to BA Limited, Mumbai since past 2 years. Consideration is settled by BA Limited assignment wise. ठीक है, BA Limited paid rupees 37 lakhs to XYZ Consultancy on 10th January for XYZ Consultancy agreed not to provide similar technical service to any other business entity in India. हाँ, BA Limited ने यहाँ पे XYZ को पे किया 37 lakhs कि भाई ऐसा कोई टेक्निकल सर्विस इंडिया में किसी को नहीं दोगे। तो ये जो है यहाँ पे और abroad for a period of 8 years. XYZ Consultancy is of view that 37 lakhs is not chargeable to tax under GST law. You are required to examine whether the view taken by XYZ Consultancy is valid in law. It may be noted that BA Limited is not ready to pay a further amount, any further amount XYZ in addition to the amount already agreed. चलिए तो, अ, यहाँ पे आ जाइए शेड्यूल 2 में, आ जाइए शेड्यूल 2 में। शेड्यूल 2 में पैरा 5 में आओ। पैरा 5 में अगर आओगे तो आप, आपको ए दिखेगा रेंटिंग, दूसरा दिखेगा कंस्ट्रक्शन इंटेंडेड फॉर सेल, तीसरा दिखेगा टेम्पररी ट्रांसफर ऑफ आईपीआर, चौथा designing development of IT software, और उसके बाद दिखेगा एग्रीइंग टू और obligation to refrain from an act, to tolerate an act, to do an act. वो पैरा दिखा सभी को? बोलिए यस सर। ओके, अब उसमें अगर आए तो अगर कोई भी कंपनी एग्री होती है कुछ ना करने के लिए, टॉलरेट करने के लिए, और उसका कंसिडरेशन लेती है, तो वो केस में वो सप्लाई ऑफ सर्विस बोला जाएगा। इससे रिलेटेड एक सर्कुलर लिया था कि वो एक्सप्रेस, एक्सप्रेसली अग्रीड होना चाहिए, इंसिडेंटल टू इवेंट नहीं होना चाहिए, एक्सप्रेसली अग्रीड होना चाहिए, जिसमें समथिंग इन रिटर्न होना चाहिए। तो यस, ये एक्सप्रेसली अग्रीड है, एक्सवाइजेड कंसल्टेंसी एग्री कर रहा है कि हम ये सर्विस नहीं देंगे, तो ये सिचुएशन में यहाँ पे view taken by XYZ consultancy is incorrect, और ये एग्रीइंग टू एन ऑब्लिगेशन में आता है, और एग्रीइंग टू एन ऑब्लिगेशन में आता है, तो ऐसे, और उसमें क्लियर एक्सप्रेस एग्रीमेंट है बिटवीन देम, तो ऐसे केस में लायबल टू जीएसटी होगा। आंसर लिखते वक्त अगर आपने शेड्यूल 2 पैरा 5 रीड विथ सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन, ये पॉइंट में डालना है कि वो एक्सप्रेसली एग्रीड है, ओके, एक्सप्रेसली एग्रीड है, रीड विथ सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन, इसका सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन भी हमने देखा था शेड्यूल 2 के बाद, आपने वो चार्ट बनाया होगा तो ओके, याद आ रहा है। तो यस, वो सिचुएशन में जहाँ तक है इस पे जीएसटी आएगा, लायबिलिटी आएगी। क्वेश्चन अच्छा था, ओके चलो।
चलिए 15 नंबर का देखते हैं। Mister Raju and Mister Aditya are running a partnership firm and having goods S and T in a stock. अच्छा, पार्टनरशिप फर्म है, गुड्स में भी स्टॉक में पड़ा हुआ है। They decide to dissolve the partnership firm and the goods S and T are taken over by Mr. Raju and Mr. Aditya retrospectively. Business is not continued further. Whether such takeover of stock is considered as a supply? भाई साहब क्वेश्चन बड़ा अच्छा है। चलिए ओके, कुछ समझा नहीं सर ये कहा। ओके पूरा ज-, आ, जब एग्जाम में बैठे और ऐसा क्वेश्चन आ गया। ओके एग्जाम में आखिरी पेपर आईडीटी एग्जॉस्ट हुए हुए, आखिरी पेपर देना है कैसे तो भी अगर आप छह पेपर दे के, ओके नहीं अभी आखिरी पेपर नहीं, सॉरी अब ये न्यू स्कीम में आखिरी पेपर नहीं है, न्यू स्कीम में ये जो है सेवन पेपर रहेगा। ओके और उसके बाद सॉरी सिक्स पेपर रहेगा, टोटल सेवन पेपर है आपको, तो ये सिक्स पेपर रहेगा न्यू स्कीम में। अब ये जो है <clears throat> याद आना चाहिए कहाँ पड़ा कहाँ पड़ा कहाँ पड़ा आईडीटी, तो भाई साहब बता देता हूँ। आ जाइए शेड्यूल क्लिक होता होगा तो आ जाइए शेड्यूल टू में। शेड्यूल टू में आ जाओ पैरा फोर में। पैरा फोर का टाइटल है बिजनेस असेट। अगर आपने चार्ट बनाया होगा तो इमीडिएटली आपको याद आ जाएगा बिजनेस असेट। उसमें क्लॉज है सी, सी क्लॉज है कि if you ceases to be a taxable person. Sir कहाँ लिखा है ceases to be a taxable person? नालायक को कुछ तो आपसे एक्सपेक्ट करेंगे ना। पार्टनरशिप फर्म डिसॉल्व हो रही है, ओके, और डिसॉल्व हो रही है मतलब ही उसको रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन कैंसिल करना पड़ेगा मतलब ही वो ceases to be a taxable person रहेगा। अगर वो ceases to be a taxable person होगा तो वो सिचुएशन में यहाँ पे जो भी बिजनेस असेट होगी, business asset, goods in a business asset, फिर कैपिटल हो या स्टॉक हो, वो डीम टू बी SUPPLY माना जाएगा। तो यस बेटा, ओके, ये पैरा फोर सी शेड्यूल टू के हिसाब से डीम टू बी SUPPLY माना जाएगा, एक्सेप्ट, इसके दो एक्सेप्शन है। ओके, अगर गोइंग कंसर्न कोई कंटिन्यू करता है तो नहीं, और यहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव कंटिन्यू करता है तो नहीं। लेकिन यहाँ पे दोनों ने डिसॉल्व कर दी और कोई कंटिन्यू नहीं कर रहा है पार्टनरशिप फर्म को, दोनों आप अपना स्टॉक बांट रहे हैं। तो ख्याल रहे, बहुत सी बार पार्टनरशिप फर्म जब डिसॉल्व होती है तो प्रैक्टिस में भी आपको ध्यान रखना पड़ता है कि असेट जो भी होगी और रजिस्ट्रेशन कैंसिल होगा, ये बहुत लोगों को ख्याल नहीं रहता है, वो डीम टू बी SUPPLY माना जाएगा। तो ये it is treated as deem, deem to be SUPPLY liable to GST. एक ऑथर नोट मैंने ये दिया है, और ये ऑथर नोट ये है कि शेड्यूल टू में जो शेड्यूल टू में ये जो क्लॉज ये, ये ना वैलिड क्लॉज नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि शेड्यूल टू का काम जस्ट क्लासिफिकेशन है, SUPPLY बोलना नहीं है, और उसमें बोल दिया डीम टू बी SUPPLY। तो मेरी ऑथर नोट जस्ट पढ़ने के लिए ठीक है, पर आपको एक बात बता दूं, अभी तो आपको एग्जाम में लिखना है कि वो SUPPLY माना जाएगा, वो तो डीम SUPPLY बोला जाएगा ना बेटा। ओके, कहाँ करेक्शन है? Hence it is treated as SUPPLY, वो तो SUPPLY है ना बेटा। क्यों? क्योंकि डीम SUPPLY ओके आपका ceases to be taxable person है, तो उसे SUPPLY माना जाएगा शेड्यूल टू के हिसाब से। डन। चलो ये क्वेश्चन देखा हमने।
Satyameva Printer is a printing house registered under GST. It received the order for printing 5000 copies of books on yoga and meditation authored by well-known yoga guru. The content of book is provided by Yoga Guru to Satyam Printers. It is agreed that Satyameva Printers will use its own paper to print the said book. You are required to determine the rate of GST applicable on supply of printed book by Satyameva Printer, assuming the rate of GST applicable on services 18%, whereas rate of GST on supply of goods. चलिए आप आ जाओ कंपोजिट मिक्स SUPPLY में। उसमें चैप्टर के आखिरी आखिरी में मैंने एक क्लैरिफिकेशन लिया था और क्लैरिफिकेशन ये लिया था प्रिंटिंग ऑफ बुक्स का। नहीं नहीं, याद मत करो, याद मत करो, जाओ वहां पे देखो, मैपिंग करो। मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जितनी ज्यादा मैपिंग करोगे उतना कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो अगर आप उसमें जाते हो <clears throat> ओके, यहाँ पे तो प्रिंटिंग ऑफ बुक्स होगी और दूसरा आपने देखा था इन्वोलप, जस्ट लोगो लगा लिया, बुक्स होगी तो मेन कंटेंट बुक्स का किसी और का है, प्रिंटर से प्रिंटिंग कर रहा है, ठीक है, वो फिजिकल इनपुट्स यूज कर रहा है पर जस्ट प्रिंटिंग कर रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में जो प्रीडोमिनेंट SUPPLY है वो SUPPLY अगर हम देखें तो किसी और की बुक है, तो ऐसे केस में ये कॉन्ट्रैक्ट SUPPLY ऑफ सर्विस का माना जाएगा और SUPPLY ऑफ सर्विस का माना जाएगा तो उसको 12% नहीं, क्या रेट लगेगा, 18% लगेगा। ऐसे इजी क्वेश्चंस आते हैं बेटा, इसलिए तो मैं कहता हूँ कि जब आप रिवाइज करोगे तो मेरा चार्ट बुक और क्वेश्चंस इनफ आपका कॉन्फिडेंस ही बूस्ट कर देगा। नो डाउट इस बार का नोट्स वेल ऑर्गेनाइज मैंने बनाया हुआ है, पहले भी था पर इसको और मैंने इम्प्रोवाइज किया है, वेल ऑर्गेनाइज बनाया है, पढ़ने को भी आपको आसान है, रियली मजा आ रहा होगा आपका। नोट्स तो इस बार नो डाउट बहुत ओके पहले से भी इम्प्रोवाइज करके दी है, लेकिन यहाँ पे चार्ट और ये भी पढ़ा तो इनफ है। ओके, तो देखो पहले मैंने इसमें कंपोजिट SUPPLY एक्सप्लेन किया, फिर सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन एक्सप्लेन किया कि भाई books, pamphlet, brochure, envelope, annual report, leaflet, carton boxes printed with logo, design, name, address and other content supplied by the recipient of such printed books are composite SUPPLY. Section 8 कहता है कि जो प्रिंसिपल SUPPLY उसमें क्लैरिफाई होगा और सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन के हिसाब से बुक प्रिंटिंग जो है वो SUPPLY ऑफ सर्विस में जाएगी। डिस्कशन एंड कंक्लूजन कि ये SUPPLY ऑफ सर्विस में जाएगी और रेट 18%। अब देखो क्या है, अब एग्जाम के हिसाब से बताता हूँ। ये जो है मैंने आरटीपी का आंसर एज इट इज लिया है, आरटीपी का आंसर यानी अब यहाँ पे सिर्फ मेरे सब्जेक्ट में नहीं, सारे सब्जेक्ट में आपको ये एक्सरसाइज करनी पड़ती है कि यार अगर थोड़ा इमेजिन तो करो, आपके विजन तो बनाओ, 2 सेकंड के लिए सोचो कि अगर मैं एग्जामिनेशन हॉल में होता सुनो ध्यान से, अगर मैं एग्जामिनेशन हॉल में होता और मुझे सडनली ये क्वेश्चन आता तो क्या करता? आप कुछ नहीं करते, आप दो लाइन में आंसर लिखते हैं। क्या? As per CBIC clarification, as per CBIC clarification, printing on the books classified as a supply of service और रेट इज 18%। इससे ज्यादा आपको कुछ भी याद नहीं आता। और फिर आप कहते हो कि मार्क्स क्यों नहीं मिलते? भाई साहब पहले एक्सपेक्टेशन देखो इंस्टीट्यूट की। इसलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या करते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक बार पढ़ते हैं और डायरेक्ट एग्जाम पे पढ़ लेते हैं, या बहुत सारे स्टूडेंट तो क्वेश्चन को डर के मारे हाथ ही नहीं लगाते और कि जान दो एग्जाम में देख लेंगे। भाई साहब अगर ऐसा करोगे तो इतनी इंडिया की ये जो सबसे टफेस्ट एग्जाम और एक डिग्निटी वाली एग्जाम कैसे पास हो पाओगे, और गालियां इंस्टीट्यूट को मारोगे। जबकि आप देखो कि आप कैसा लिख रहे हो, आपका प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इन्होंने यहाँ पे अगर तुम आरटीपी का आंसर देख रहे हो तो आपसे क्या-क्या एक्सपेक्टेशन है, आपको इसकी लास्ट के दो लाइन एक्सपेक्टेड नहीं है। आपसे एक्सपेक्टेशन जो है वो ये है कि आप कंपोजिट SUPPLY का मीनिंग बताओ, ये बताओ कि ये जो SUPPLY प्रिंटिंग के कंपोजिट SUPPLY है, इसमें प्रिंसिपल SUPPLY का बेस लिया जाएगा। चलो एज इट इज मत लिखो, मैं ये नहीं कहता हूँ कि वर्ड टू वर्ड लिखो, लेकिन पॉइंट्स तो लिखो, सा-, साइड में स्टिकी नोट्स या एक पेपर लो। ओके, ऐसा हिंदी में लिखो, पहले मुझे इस क्वेश्चन में कंपोजिट SUPPLY एक्सप्लेन करना पड़ेगा, फिर मुझे लिखना पड़ेगा, हिंदी में लिखो तो बहुत मजा आएगा, अपने टीचर खुद बनो। ओके, कि फिर यहाँ पे मुझे कहना पड़ेगा कि ये प्रिंटिंग और पैम्पलेट वाउचर ये कंपोजिट SUPPLY है। तीसरा मुझे ये बताना पड़ेगा कि प्रिंसिपल SUPPLY में क्लासीफाई होता है। फिर मुझे सीबीआईसी सर्कुलर बताना पड़ेगा कि बुक प्रिंटिंग ये SUPPLY ऑफ सर्विस में जाती है, और लास्ट में कंक्लूजन देना पड़ेगा। ये ऐसे प-, अपने आप को सिखाओ, हिंदी में पॉइंट्स लिखो। मैं ये, ये नहीं कहता हूं कि आप वर्ड टू वर्ड लिख के देखो, पर एटलीस्ट पॉइंट्स का अरेंजमेंट ऑर्गेनाइज तो करो आंसर को अपने। सीधा एग्जाम में जाओगे लिख लोगे मजा आ गया मजा आ गया, नहीं बेटा ऐसा नहीं चलता है। ओके, तो यस यहाँ पे Questionnaire Discussion पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, देखना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो यहाँ हमने देखा इस क्वेश्चन को, हम्म, यस ये भी अच्छा क्वेश्चन है। Shivaji Private Limited, a registered supplier, supplies the following goods and services for a construction of building and complex. Excavator for required period of per hour rate, manpower for operation of excavator as per day. Excavator दिया वो एक्सकेवेट करता है, अ, सॉइल, उसके साथ मैन पावर दिया। Soil testing and seismic evaluation as per sample rate. The excavator are invariably hired out along with operator, invariably hired out along with operator. मतलब जब जब भी एक्सकेवेटर रेंट पे दिया जाता है ऑपरेटर के साथ ही दिया जाता है। Similarly excavator operator are supplied only when excavator is hired out. या ऑपरेटर तभी दिया जाता है, ओके, खुद ही क्वेश्चन इतना क्लियर है, ऑपरेटर तभी दिया जाता है जब एक्सकेवेटर रेंट पे जाता है। For a given month, the receipt exclusive of GST of Shivaji Private Limited are as follows.
Hiring charges of excavator 18 lakhs, service charges for supply of manpower operation of the excavator 20,000, soil testing charges 2,50,000. Compute the GST payable by Shivaji Private Limited for a given month. Assume the rate of GST, hiring of excavator 12%, supply of manpower and soil testing 18%. बहुत ही अच्छा, जाओ कंपोजिट SUPPLY में। कंपोजिट SUPPLY का मतलब होता है टू और more SUPPLY which are naturally bundled. हाँ, ख्याल रखना, कंपोजिट SUPPLY मतलब टू और more SUPPLY which are naturally bundled in ordinary course of business and supplying with conjunction of one another. और मिक्स SUPPLY मतलब टू और more independent SUPPLY supplied under single price. एक अच्छी बात अब मैं यहां आपको बताऊंगा जो मुझे अभी क्लिक हुई, जो बताना चाहिए आपको, वो कौन सी बात? कंपोजिट SUPPLY में ये नहीं कहा है कि सिंगल प्राइस में होना चाहिए, जबकि मिक्स SUPPLY में क्लियर बोला है कि सिंगल प्राइस में होना चाहिए। पढ़ लो डेफिनेशन, आप ओपन करो कंपोजिट SUPPLY की डेफिनेशन, वहां क्या बोला है? Two और more taxable SUPPLY naturally bundled supplied in conjunction with one another in ordinary course of business. ये नहीं बोला है कि सिंगल प्राइस में, मतलब अगर आप प्राइस अलग-अलग भी लगाते हो, जैसा रेंटिंग का और मैन पावर का प्राइस अलग-अलग भी लगाते हो, तो भी ये कंपोजिट SUPPLY में ही जाएगा। Even though you separated the price, but if it is a naturally bundled, naturally bundled, supplied in conjunction with one another, तो वो कंपोजिट ही जाएगा। मतलब क्या? मतलब हायरिंग का रेट अलग होगा 18, सॉरी हायरिंग का 12 होगा और मैन पावर का 18 होगा, तभी ये ओके जो प्रिंसिपल SUPPLY है, प्रिंसिपल SUPPLY क्या है? हायरिंग, तो ये 12% में ही क्लासीफाई किया जाएगा और हायरिंग का टेरिफ कोड लिया जाएगा। भाई साहब ये समझा क्या? समझा होगा तो प्लीज वन टाइप कीजिएगा। ओके, समझा होगा तो जो यहाँ पे लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं वन टाइप कीजिएगा, जो ओडीपीडी पे बाद में यूट्यूब पे देख रहे हैं वो मन में वन टाइप कीजिएगा। तो ये जो है ये इवन दो सेपरेट का लिखा गया, पर सिंगल प्राइस ये वर्ड का क्राइटेरिया कंपोजिट SUPPLY में नहीं है। ओके, जस्ट आप प्रूव कर दो कि वो कंपोजिट है तो वो दोनों मर्ज हो जाएंगे और वो सिचुएशन में दोनों को एक ही रेट लगेगा। हाँ, सॉइल टेस्टिंग ये कंपोजिट नहीं है और उसकी प्राइस भी अलग अवेलेबल है, तो सॉइल टेस्टिंग को उसका इंडिविजुअल रेट लगेगा क्योंकि उसकी प्राइस अलग अवेलेबल है। इसलिए हायरिंग को 12, ओके, मैन पावर ऑपरेशन को 12 और टेस्टिंग को, एक मिनट, इसको यहाँ पे करेक्शन कर लेना, यहाँ 18 करना और कैलकुलेट करो 18 से बराबर आ रहा है क्या वो? टू लैक्स फिफ्टी थाउजेंड का 18% बराबर आ रहा है क्या अमाउंट? टू लाख फिफ्टी थाउजेंड 18% 45 अमाउंट बराबर है। ओके, <clears throat> 18, यहाँ टाइपोलॉजिकल मिस्टेक होगी। ओके, तो <clears throat> 45,000 बराबर है। चलो, तो ये जो था अच्छा प्रॉब्लम था, इन्होंने अच्छा पूछा यहाँ पे आपके स्टडी मैट में है। चलो नेक्स्ट, चलो, Mister Kanjilal Adani is an oil exploration and production contractor, is registered under GST in the state of Gujarat. He entered into a production sharing contract PSC with the government of Gujarat, wherein he gets the license to explore, exploit, sell the petroleum crude and natural gas from the government in Aliabet oil field in lieu of royalty and share in profit petroleum. ठीक है। In the month of June, Mr. Kanjilal Adani explored a petroleum reserve at Aliabet oil field. He got a portion of petroleum silt, non-taxable under GST, worth rupees 3 lakhs as a part of compensation. This petroleum silt is a part of cost petroleum as per contract entered with the government. Examine the taxability of petroleum silt received by Mr. Kanjilal Adani under the GST law. जाओ वो CBIC clarification में, जिसमें हमने, अ, आखिरी आखिरी में दिया हुआ है cost petroleum and profit petroleum. तो देखो CBIC clarification क्या कहता है, Cost petroleum is not a consideration received by oil exploration production contract for the service provided by government under the production sharing contract and thus not liable per se. उसके ऊपर टैक्स नहीं आएगा। Reason for the same is that contractor carry exploration and production of petroleum for themselves and not as a service to government. They have acquired right to explore the exploit sell petroleum in lieu of royalty and share in the profit petroleum. तो जहां तक है compensation received by Mister Kanjilal Adani in the form of petroleum silt, या आप कॉस्ट पेट्रोलियम भी कर सकते हो, तो उस पर जीएसटी नहीं आएगा। ओके, तो कॉस्ट पेट्रोलियम वाले मामले पे जीएसटी नहीं आएगा। हाँ, जहां तक प्रॉफिट पेट्रोलियम जो शेयर होगा अदानी का, तो उस पर जीएसटी आ सकता है। ओके, तो चलिए ये हमने देखा 20। अगर आप 22 पे आते हो, Mister Happy a huge residential property, Happy has a huge residential property located at a prime location in Mumbai, Maharashtra. He has let out the first and second floor Mr. Peace residential purposes, uh, in April. Mr. Peace surrender his tenancy rights to Mr. Seren for tenancy premium 10 lakhs on 1st June. Mr. Seren has also paid applicable stamp duty and registration charges on transfer of tenancy rights. Moreover, Mr. Seren has agreed to pay monthly rent 1 lakh to Mr. Happy, unregistered under GST. ठीक है। Determine taxability of the transaction as involved in given case for the month of June. तो ध्यान दीजिएगा, टेनेंसी राइट वाले सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन पे जाओ। अगर आप टेनेंसी राइट्स वाले सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन पे जाते हो, जो शायद मैंने आखिरी आखिरी में दिया है आपको टेनेंसी राइट्स का, ठीक है, तो वो टे-, वहाँ ओपन करो, ठीक है। वो टेनेंसी राइट में हमने क्या देखा था, इवन दो स्टैम्प ड्यूटी लग रही है, रजिस्ट्रेशन चार्जेस लग रहे हैं, पर टेनेंसी राइट चार्जेस पे जीएसटी आएगा। Okay, transfer of tenancy rights बोला जाएगा, और रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी होगी तो भी उसके टेनेंसी राइट्स पे जीएसटी आएगा। तो देखो सीबीआईसी ओके, अब देखो यहाँ पे आपको तो सर्कुलर की दो तीन लाइन याद आएगी, पर भाई साहब इंस्टीट्यूट के एक्सपेक्टेशन क्या है, इस एक्सपेक्टेशन पे फोकस करना है आपको, और फिर हिंदी में आपके ओन वर्ड्स में पॉइंट्स निकालने हैं। CBIC clarification, the activity transfer of tenancy right against consideration squarely covered under the supply and liable to GST. मतलब आपको पहले सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन रेफर करना है, उसके बाद में इंस्टीट्यूट का एक्सपेक्टेशन क्या है कि आप पैरा 2 ऑफ शेड्यूल 2 भी रेफर करो। पैरा 2 ऑफ द शेड्यूल 2 आपको याद होगा तो lease, rental, easement, occupation of land and building वो उसमें कवर किया है। अल्दो, हाँ ये वाला पॉइंट आपका हाईलाइट होना चाहिए। Although stamp duty and registration charges has been levied on transfer of tenancy right, it shall be still subject to GST. ये वाला तो ओके, सामने वाले परोसो उसको, जो पेपर चेकर है उसको ये वाला पॉइंट परोसो, भाई साहब स्टैम्प ड्यूटी और रजिस्ट्रेशन की वजह से ये मत समझना कि जीएसटी नहीं लगेगा। जैसे ही आपने हाईलाइट करके परोस दिया, मतलब अंडरलाइन करके परोस दिया, मार्क्स पक्के हो गए आपके। ओके, मार्क्स पक्के हो गए। Merely because transaction or supply involve execution of document which may require registration, payment, registration fees, stamp duty would not preclude from the scope of supply. ये वाला पॉइंट अगर आपको ड्रॉप करना है तो ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि आपने ऊपर लिख दिया, आपने ऊपर लिख दिया इसलिए ड्रॉप कर सकते हो। Transfer of tenancy right can not be treated as sale of land and building. हाँ, ये भी आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो sale of land and building में नहीं जाता है, ओके, वो टेनेंसी राइट रेंट में जाता है, ओके, तो ये वाला पॉइंट भी आपसे वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो इसलिए वो शेड्यूल 3 अप्लाई नहीं होगा। Service provided by outgoing tenant by way of surrendering tenancy right against the consideration in the portion of tenancy premium liable to GST. ये वाला पॉइंट भी ड्रॉप कर दिया क्योंकि ये आउटगोइंग का नहीं है, ओके, ये तो हमने टेनेंसी प्रीमियम आगे ट्रांसफर किया तो ये भी ड्रॉप कर दिया आपने तो भी चलेगा। उसके बाद में next, circular further clarified that renting of residential dwelling for use as resident to unregistered person is exempt. Grant of tenancy right in a residential dwelling for use of residence dwelling against tenancy premium or periodic rent or both to be unregistered is exempt. हाँ, तो इसके ऊपर जीएसटी तो आएगा पर यहाँ पे फिलहाल एग्जम्पशन में है। ये खास बात क्या थी यहाँ ये प्रॉब्लम की कि एक एग्जम्पशन है renting of residential dwelling use for residence to unregistered. तो उन्होंने कहा कि ये जो है अनरजिस्टर्ड को ट्रांसफर किया, अनरजिस्टर्ड को ट्रांसफर किया तो ये tenancy right liable to GST है, बट फिलहाल एग्जम्प्ट है क्योंकि इन्होंने अगर मेन एक्टिविटी आपकी renting of residential dwelling to unregistered exempt होती है, क्योंकि रजिस्टर्ड के केस में तो रिवर्स चार्ज आता है, अनरजिस्टर्ड को दिया तो एग्जम्प्ट होता है, तो एग्जम्पशन में और डिटेल में पढ़ा होगा। तो अनरजिस्टर्ड को अगर मेन रेंटिंग एग्जम्प्ट है तो उसका टेनेंसी राइट्स भी एग्जम्प्ट रहेगा। Sorry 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 okay, renting okay exempt रहेगा और उसका टेनेंसी राइट जो है लायबल टू जीएसटी, पर उसका मंथली रेंट एग्जम्प्ट रहेगा। सॉरी मेरे से गलती होगी। ओके, आपका मेन रेंटिंग जो है वो तो एग्जम्प्ट रहेगा पर उसका टेनेंसी राइट जो है वो टेनेंसी राइट से एग्जम्प्ट नहीं रहेगा, टेनेंसी राइट पे जीएसटी आएगा, पर आपका रेंट जो रहेगा वो एग्जम्प्ट रहेगा। ओके, तो सर इतना सारा कहाँ से लिखे? तो भाई साहब इसमें से मेनली आपका जो मैंने बता दिया स्टैम्प ड्यूटी वाला पॉइंट आना चाहिए, सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन आना चाहिए, और आपका ये पॉइंट भी आना चाहिए कि।
ठीक है, यहाँ पे आपका रेंट जो है वो एग्जाम्प्ट रहेगा। चलो, तो ये था रिगार्डिंग टू टेनेंसी प्रीमियम जो पॉइंट हमने यहाँ पे देखा। चलो नेक्स्ट यहाँ देखते हैं। चलिए बेटा, ये चैप्टर का ये जो डिस्कस करने लायक है लास्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। ठीक है, ये लास्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में 8 मार्क्स के लिए पूछा गया था जितना मेरे को याद आता है। चलो यहाँ देखते हैं, प्रॉपरली सारी चीज़ें आइडेंटिफाई करना। Power Engineering Limited, a registered supplier, is engaged in providing expert maintenance and repair services for large power plant. Service है, हाईलाइट करो, expert and repair services for large power point. चलो रफ में पॉइंट्स लिखो, ये भी प्रैक्टिस बहुत जरूरी होती है, सिर्फ याद करने से याद नहीं आता है। लिखो फटाफट, मैं जो बोल रहा हूँ लिखो। Service maintenance and repairs, service maintenance and repairs, ठीक है। Power plant that in the nature of immovable property, तो maintenance repairs of IP, immovable property, situated all over India. The company has head office in Bangalore, Karnataka and branch offices in other state. लिख दो, HO Bangalore में है एंड ब्रांचेस अदर स्टेट में है। लिखो फास्ट में, HO Bangalore में और ब्रांचेस अदर स्टेट में। The work is done in following manner. Work is done in following manner. The company has self-contained mobile workshop which are a container truck. लिखो वो लिखो नेक्स्ट पॉइंट, वहां लिखो कंटेनर ट्रक ब्रैकेट में वर्कशॉप, वो ट्रक ही एक वर्कशॉप है, ओके, मोबाइल वर्कशॉप है। Fitted out for carrying out the repairs, मतलब सारे इक्विपमेंट्स ट्रक के साथ लगे हुए हैं, सारे इक्विपमेंट ट्रक के साथ लगे हुए हैं फॉर रिपेयर मेंटेनेंस, एंड इनको अगर कहीं रिपेयर मेंटेनेंस करना रहा तो इनके ट्रक के साथ वो इक्विपमेंट के साथ ट्रक जाता है, ठीक है। The truck are equipped with the item items like repair equipments, consumable tools, parts to handle wide variety of repair work. Okay. Truck is sent to the client location for carrying out repair work. क्या होता है, जब भी किसी से ऑर्डर मिलती है तो ट्रक को भेजा जाता है क्लाइंट साइड पे डायरेक्ट रिपेयर वर्क के लिए। Depending upon the repairs to be done, the equipment, consumable tool, parts are used from truck, truck from the stock of such item carried out in a truck. Truck के अंदर ही इक्विपमेंट्स होते हैं, कंज्यूमेबल्स होते हैं, पार्ट्स होते हैं, टूल्स होते हैं और वही यूज किए जाते हैं। In some cases, standalone machine also sent to client premises in such truck for carrying out repair work. कभी-कभी मशीन अटैच करके लिख दो वहां पे, sometimes machine also attach with truck for repair.
Machine also attach with truck for repair. Customer is bill after, after the completion of repair work depending upon the nature of work and actual quantity of consumable parts etcetera use for repair work. Billing जो होती है रिपेयरिंग के बाद कितना कंज्यूमेबल्स लगा, कितना वर्क हुआ, कितना आवर लगा, उसके बेस पर बिलिंग होती है। Sometime truck is sent to the company's own location. हाँ, sometimes truck is sent to company's own location in other state from where it is further sent to client location. कभी-कभी वो अपने ही डीम्ड डिस्टिंक्ट पर्सन के पास जाता है और वहां से क्लाइंट लोकेशन पे जाता है। Workout GST liability, may be CGST और IGST of Power Engineering Private Limited, Bangalore on the basis of facts as prescribed. Read with the following data for the month of November 20XX. ये क्वेश्चन लिख कर देखना, ओके, मेरे समझाने के बाद भी लिख के देखना, क्वेश्चन अच्छा है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा आपका। नाउ मैं आगे बढ़ने के पहले एक सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन पे जाऊंगा और वो सीबीआईसी क्लैरिफिकेशन हमने कहाँ लिया था वो बताता हूँ। आपको याद होगा तो जो ट्रक है, ओके, यहाँ पे शेड्यूल 2 के बाद, अ, मैंने लिया होगा शायद, हाँ शेड्यूल, अ, एक मिनट, ट्रक वाला कंटेनर ट्रक, अ, वो रिपेयर के लिए जा रहा है, इसके लिए जा रहा है, शायद आखिरी में है शेड्यूल 2, एक डायग्राम होगी और वहाँ ट्रक जा रहे हैं। ओके, तो हमने ये देखा था कि ट्रक पे जीएसटी नहीं आता है। ओके, तो यहाँ पे जस्ट मिनट, हाँ हमारे नोट्स में आपको मिलेगा शेड्यूल 3 के बाद, ठीक है, शेड्यूल 3 के बाद एक interstate movement of various mode of conveyance, पढ़ो मेरे साथ। कन्वेंस का इंटरस्टेट मूवमेंट पढ़ा था, जिसमें हमने ये पढ़ा था, सुनिएगा, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि अगर conveyance interstate movement between distinct person होते हैं, कन्वेंस का SUPPLY नहीं बोला जाएगा अगर कन्वेंस जा रहा था। फिर उसके बाद और एक सर्कुलर था कि उसके साथ अगर रिक्स टूल स्पेयर जा रहे हैं, उसके नीचे एक था, उसके साथ अगर रिक्स टूल स्पेयर जा रहे हैं तो वो सिचुएशन में वो भी SUPPLY नहीं माने जाएंगे। सबको दिखा? सबको दिखा तो यस बोलिएगा, सबको दिखा तो यस बोलिएगा। हमने ये देखा था कि रिक्स टूल जा रहे हैं, पढ़ा आपने सबने, 2 मिनट पॉज करके पढ़ लेना, पर पढ़ लेना ये क्लैरिफिकेशन। अब देखो यहाँ पे इसके बेस पे हम समझने की कोशिश करते हैं। Truck sent to own location in Tamil Nadu, खुद के ही लोकेशन को तमिलनाडु में भेजा गया। Value of items contain in truck 3 lakhs, value of truck 25 lakhs. Okay, तो अब ध्यान से सुनिएगा, ये जो ट्रक जा रहा है ये ट्रक आपकी लोकेशन पे जा रहा है जिसमें आइटम्स है कुछ, हाँ स्पेस नहीं बोला है, आइटम्स है कुछ, कुछ गुड्स जा रहा है और ट्रक की वैल्यू खुद दी है। तो हमने वो क्लैरिफिकेशन देखो, ट्रक में, ट्रक के अंदर जो गुड्स है एक्सेप्ट स्पेयर रिग्स या इक्विपमेंट छोड़ के, ट्रक्स के अंदर जो गुड्स है अगर आपकी ही ब्रांच को जा रहे हैं तो वो डीम SUPPLY माने जाएंगे, तो इस पे जीएसटी आएगा।
इस पे जीएसटी आएगा 3 लाख गुड्स पे आता है, प्रोवाइडेड दैट वो रिग्स टूल्स वगैरह नहीं होने चाहिए, पर ट्रक के वैल्यू पे जीएसटी नहीं आएगा as per CBIC clarification. Done. So A समझा होगा तो ए टाइप करो फटाफट, जो यहाँ पे मुझे लाइव स्ट्रीमिंग देख रहे हैं। दूसरा, truck sent to client location in Tamil Nadu for carrying out repairs. Stand alone machine is also sent in truck to client locations for repairs. Value of the item contained in a truck, truck के अंदर जो, अब ये जो ट्रक जा रहा है वो यहाँ पे क्लाइंट लोकेशन पे जा रहा है। ये क्लैरिफिकेशन जो अप्लीकेबल है वो बिटवीन डीडीपी है, मतलब डीडीपी में गुड्स ट्रांसफर होते हैं तो वो सिचुएशन में SUPPLY माना जाएगा, ट्रक के वैल्यू पे जीएसटी नहीं आएगा, तो 3 लाख पे जीएसटी आएगा। और ये जो है वो ओन लोकेशन इन तमिलनाडु जा रहा है, और कहाँ से जा रहा है? ओके, बंदा कहाँ का है? हेड ऑफिस कर्नाटका। और ठीक है, एक मिनट पहले डिस्कस कर लेते हैं फिर यहाँ पे। उसके बाद में truck sent to client location in Tamil Nadu for carrying out repairs, stand alone machine also sent to truck to client location for repairs. तो ध्यान रहे, अब ये डायरेक्ट क्लाइंट के प्लेस पे जा रहा है। अब क्लाइंट के प्लेस पे गुड्स को भेजना, ये सुनना, आपका क्लाइंट प्लेस पे क्या जा रहा है? आइटम कंटेन इन ट्रक, उसके बाद में स्टैंड अलोन मशीन जो अटैच, और वैल्यू ऑफ ट्रक 20 लैक्स। ये पॉइंट समझने का है। और यहाँ स्टूडेंट ने जब ये प्रॉब्लम एग्जाम में पूछा गया, यहाँ स्टूडेंट ने मिस्टेक की। जब आप रिपेयर के लिए भेज रहे हो तो आपका क्लाइंट को डायरेक्ट बिल बनेगा, और क्लाइंट को जब डायरेक्ट बिल बनेगा, ध्यान से सुनिएगा, तो अब उसके केस में आपका बिल रिपेयर का बनेगा। तो अब वो रिपेयर में, हाँ ध्यान सुनने आप कोई आइटम्स का बिल नहीं बनाओगे क्योंकि आपका कॉन्ट्रैक्ट ही रिपेयर कॉन्ट्रैक्ट है। पहली बात तो ये मशीन जो जा रही है अटैच, इस पे जीएसटी नहीं आएगा, ट्रक पे भी जीएसटी नहीं आएगा, और जो आइटम्स जा रहे हैं उस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। सर जो आइटम्स जा रहे हैं उसके ऊपर जीएसटी क्यों नहीं आ रहा आएगा? ओके बताता हूँ, बताता हूँ, क्योंकि आपकी जो बिलिंग होगा वो बिलिंग आपका सर्विस का होगा, रिपेयर सर्विस का होगा ऑन इमूवेबल प्रॉपर्टी। वो रिपेयर सर्विस में आइटम की कॉस्ट इंक्लूडेड ही रहेगी, इसलिए आप आइटम नहीं बेच रहे हो कस्टमर को, वो तो आपके ट्रक के साथ जा रहे हैं कंज्यूमेबल्स, आप सर्विस का पैसा लगा रहे हो, तो नो डाउट आगे वो आएगा कि कितने सर्विस का पैसा है, वो आदमी देखेंगे। Truck sent to client in Karnataka for carrying out repairs, value of item contained in truck one lakh six thousand and value of truck 20 lakhs. ये 20 लैक्स पे भी जीएसटी नहीं आएगा। Billing of repair to be done afterward depending upon the actual item. अगर ऊपर का आपने केस स्टडी पढ़ा होगा तो हम आइटम नहीं बेच रहे, हम बिलिंग रिपेयर्स की कर रहे हैं, और repairs on immovable property goods involve है तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में क्लासीफाई होता है। वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन देखो, वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट कहता है कि कोई भी रिपेयर्स, कंस्ट्रक्शन, रिनोवेशन वगैरह इमूवेबल प्रॉपर्टी भी किया और जिसमें गुड्स इन्वॉल्व है तो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस, वो SUPPLY ऑफ सर्विस पे कॉन्ट्रैक्ट में जाता है। आई होप आपको समझ रहा होगा मैं क्या बोल रहा हूँ। इसलिए इवन दो उन्होंने अलग-अलग आइटम्स के वैल्यू दिए, पर हमारा आउटवर्ड बिल आइटम का है ही नहीं, हमारा आउटवर्ड बिल सर्विस का है। ठीक है। Invoice raise for repair work carried out in Tamil Nadu including the invoice for repair done work done in B.
Okay, work done in B वो कितना है, 70 लैक्स। और उसके बाद में invoice raise for repair work carried out in Karnataka वो 12 लैक्स है, कर्नाटका इन 12 लैक्स है। तो ऐसे सिचुएशन में जीएसटी रेट रिपेयर वर्क का दिया है, ट्रक का दिया है और works contract repair and maintenance service of immovable property दिया है। ओके, रिपेयर सर्विस का रेट उन्होंने 12% दिया है और यहाँ पे 18% दिया है। You are required to make, हाँ जस्ट अ मिनट। हम्म, अब यहाँ पे एक आपसे क्या एक्सपेक्टेशन था, क्वेश्चन बड़ा अच्छा था। पहली बात तो आप ये समझ गए होंगे कि उसने बिल बिलिंग किया है और बिलिंग रिपेयरिंग का किया है, और ये रिपेयरिंग इंडिविजुअल रिपेयर सर्विस में जाएगा या वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट में जाएगा। इंडिविजुअल रिपेयर सर्विस का रेट जो दिया गया उन्होंने 12% दिया है, सिक्स सिक्स बारह, और वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट का रेट दिया 18%। भाई साहब अगर उसमें आइटम यानी गुड्स मटेरियल इन्वॉल्व है और इसमें भी मटेरियल इन्वॉल्व है, ओके, और आपका आउटपुट रिपेयर कॉन्ट्रैक्ट है, तो वो वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस में जाएगा। और अगर ये वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस में जाएगा तो रेट वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट सर्विस के यानी 18% लगेंगे। You are required to make suitable assumption. ये आरटीपी 2018 में क्वेश्चन पूछा था। तो देख, देखिए आपने पहले केस में तमिलनाडु में भेजा, आईजीएसटी लगेगा, ओके, क्योंकि आप जो है आप कहाँ पे हो, तो आप जो आपका कर्नाटका बैंगलोर में हेड ऑफिस है और आपने तमिलनाडु अदर स्टेट में भेजा तो वो केस में आपका आईजीएसटी लगेगा। आईजीएसटी 12% से आइटम पे लगेगा। ट्रक की बात होगी तो ट्रक पे जीएसटी नहीं आएगा। दूसरे केस में आपने मशीन भेजी, स्टैंड अलोन मशीन, वो भी सर्कुलर के हिसाब से जीएसटी नहीं आएगा, ओके, क्योंकि जहाँ तक देखा जाए आपकी मशीन जा रही है, पर आप मशीन थोड़ी बेच रहे हो, मशीन पे जीएसटी थोड़ी लगाएँगे, आप आइटम्स थोड़ी बेच रहे हो, आप ट्रक थोड़ी बेच रहे हो, तो जीएसटी वहाँ पे भी नहीं लगेगा। थर्ड केस में आपने जो कंटेनर गुड्स भेजे आइटम्स ओके कर्नाटका, उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। क्यों? क्योंकि आपका बिलिंग जो है वो रिपेयर्स का है, बेचने का बिल नहीं है। हाँ, रिपेयर्स में आपको 18% as a works contract, okay, यहाँ पे, और 18% वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट पे, ओके, आपके वैल्यू पे जीएसटी लगेगा, ओके। और पहले केस में आईजीएसटी लगेगा तमिलनाडु में और कर्नाटका बैंगलोर, ओके, सेम स्टेट है, इसलिए सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा, सीजीएसटी और एसजीएसटी लगेगा। और इसकी नोट्स इंपॉर्टेंट बेटा नोट्स है, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि ये क्वेश्चन आपने लिख कर नोट्स के साथ देखना, क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, ओके। ब-, इसमें अगर ये क्वेश्चन आया तो स्टूडेंट से होने वाली मिस्टेक, पहले तो ये ट्रक वाला उसको याद ही नहीं आएगा। पहले वाले में आइटम पे मैंने जीएसटी इसलिए लगाया क्योंकि वो डीडीपी में आता है, दूसरे वाला डीडीपी में नहीं जा रहा है, तीसरा वाला डीडीपी में नहीं जा रहा है, डायरेक्ट क्लाइंट प्लेस को जा रहा है। और क्लाइंट प्लेस को हम आइटम का बिलिंग ही नहीं कर रहे हैं, क्लाइंट प्लेस को हम रिपेयर का बिलिंग कर रहे हैं और उस रिपेयर सर्विस में आइटम्स यूज कर रहे हैं, उस रिपेयर सर्विस में आइटम यूज कर रहे हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्ट वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट बोला जाएगा और उस पर जीएसटी आएगा। क्वेश्चन बड़ा अच्छा था, एक बार आप खुद री-, रीड करना, पूरे सब चीजें टेबल बना के देखना, सॉल्व करके देखना, पूरे पूरे ये चैप्टर में मैं यही एक प्रॉब्लम कहूँगा कि आप लिख के देखना जरूर। ओके, पूरा, और इसकी नोट्स, नोट्स का रेफरेंस, ओके, नीचे नोट्स पढ़कर लिखना, शॉर्ट में हो सके तो शॉर्ट में भी करने की कोशिश करना। ओके, शॉर्ट में भी कोशिश करना। तो इस तरह से आपको जो है यहाँ पे वैल्यू, और हाँ नो डाउट इसमें सेक्शन 28, रूल 28 का रेफरेंस लिया, वो वैल्यूएशन में मैं पढ़ाऊंगा। Okay, rule 28, place of supply का रेफरेंस लिया, आईजीएसटी एक्ट का लिया, वो आईजीएसटी एक्ट में पढ़ाऊंगा, अभी जस्ट पढ़ लो, बाकी ये प्लेस ऑफ SUPPLY वगैरह में आईजीएसटी एक्ट में सेक्शन 10 आपको पढ़ा होगा। डन। जो जो रेफरेंस आप हमने पढ़े वो तो आपने याद रखना, जो रेफरेंस आगे के चैप्टर है तो उसमें कवर करूंगा। तो ये था, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, यहाँ पे आप जरूर करके जाइएगा। तो चलिए दोस्तों, इस तरह से हमने यहाँ ये खत्म किया आज का डिस्कशन। क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन था, लास्ट वाले क्वेश्चन पे आप जरूर प्रैक्टिस कीजिएगा। आई होप आपको ये डिस्कशन अच्छा लगा होगा। चलिए तो यहाँ रुकते हैं और आज का सेशन यहीं एंड करते हैं। Thank you so much, good day, good night to all of you. ठीक है, चलो।